सबी लोग को नमस्कार I must say कि आप लोग बहुती sincere और studious हों आप audit ये subject 11 बजे से लेकर 8 बजे तक पढ़ते हो तो frankly speaking मैं ऐसा सोचता था कि इतने समय में शायद हमको देड़ घंटी की ब्रेक देना पड़े लेकिन दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि in totality हम 45 minutes की ब्रेक देते है 45-50 minutes की ब्रेक देते है So that really shows that correct कि आप बहुत dedication से पढ़ रहे है उससे यो भी समझ में आता है कि मैं अच्छा ही बढ़ा रहा हूँ Okay, okay It's very important to be happy, enthusiastic So, दो दिनों में हमने काफी सारी चीजे कवर की We have covered lot of things, standards बहुत सारे कवर की, important chapters कवर की हम लोगो ने और आज का दिन है हमारे कास, let's make it super, let's try to cover maximum things Okay, we start with 300 series 300 series ते हम लोग शुरुबात करते है बहुत आसान सी है, simple सी है Page number 31 पे आई है Page number 31, concept number 30.10 और सारे fan बंद हो जाएंगे सारे fan बंद हो जाएंगे Because हम लोग battery backup पे चल रहे है अगर वो खतम हो गया, तो lights बंद हो जाएगी, class बंद हो जाएगी और मैं आपको पूरा भरोसा दिला रहा हूं कि किसी की जान नहीं जाएगी सही बता रहा हूं थोड़े समय के लिए आपको थोड़ा uncomfortable महसूस होगा But after that time, it will be all fine, आपको आदत हो जाएगी पूरे दिन नहीं, it's still two o'clock और हो सकता है अगर अच्छे से काम करे, transformer का maintenance चल रहा है अच्छे से काम करे तो दो बज़े की जगा, एक बज़े तक ही ऐसा हो तो उतना तो हम मैडम आपका बहुत ही उंदा फ्यूचर है पॉलिटिक्स में आज से दस साल बाद, करेक्ट चोटी बाद बिल्कुल ना सोचे, election क्या, कुछ नहीं होगा एवरिवन विल विल वाल फाइन ठीक है चलिए ध्यान देंगे ध्यान देंगे नाओ, कम पेज नमर 31, कॉंसेट नमर 30.10 प्याई ये बहुत सिंपल था, सेट्फरवर्वर्ड अदिट्स्राटेजी अदिट्स्राटेजी के उपर है इसको ओवर्राल अदिट्स्राटेजी भी बोलते हैं और इंसिट्यूट हमारा महाने हम सब जानते हैं उन्होंने प्लानिंग के उपर चैप्टर भी इंकलूड किया है और उसमें उसको बोलते हैं ओवर्राल अदिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् वो answers उसको ज़्यादा importance दे रहा है, उसको ज़्यादा include कर रहा है, इस question के दो alternative answer बनते हैं और बच्चे जबरदस्ती इससे confused होते थे बहुत ज़्यादा, practice normal में कभी अलग answer है, suggestion में कुछ और मिल जा रहा है, तो मैंने दोनो alternative लिखे हैं, दोनो alternative लिखे हैं और उसमें पूरी कहानी बताई है, और मैंने first alternative को prefer किया है, because that is coming directly from standards on auditing, ठीक है, ओके, ध्यान देंगे, broad guidelines की audit कैसे करना चीए, क्या do's होने चीए, क्या don'ts होने चीए, उसको हम लोग बोलते है, overall audit strategy, उस पे shortcut है वहाँ पे, RCRPF, राजस्थान CRPF की strategy अच्छी है, ऐसा आप उसमें दिमाग न रख सकते है, RCRPF उसका shortcut है, RCRPF, resources, resources की strategy आपको बनानी पड़ेगी, बड़ी टीम लेके जाएंगे, जल्दी काम खतम करेंगे, छोटी टीम लेके जाएंगे, ज्यादा समय हम लोग बिताएंगे, टीम में कितने लोग होंगे, वो strategy रखनी पड़ेगी, उनका कितने लोग वो strategy, कितने seniors होंगे, कितने juniors होंगे, कितने articles होंगे, तो audit strategy बनाते वक्त हमको सबसे पहले resources की strategy बनानी पड़ेगी, कि कितने लोग हमको यह assignment पे लगेंगे, जनरी number of hours, man hours में calculation होते हैं, कितने man hours लगेंगे, यह assignment करने के लिए, फिर उसके बाद, C stand for, yes, then, C stand for characteristics of the assignment, इस assignment के important features क्या है, how this particular assignment is different from others, what are the characteristics, अगर क्या special characteristics, क्या important features है, अगर bank है, प्यार इनका तो financial statement का format ही पूरा अलग है, यह तो पूरे RBI circular से चलते है, IRDA, insurance वाले पूरे IRDA से चलते है, क्या important features है, क्या इनके accounting का तरीका अलग है, financial statements अलग है, क्या इनको जो law लगता है, वो अलग है, क्या इनका financial reporting framework अलग है, क्या इनके जो taxes होते है, वो अलग है, इनका organization structure कैसा है, these are the characteristics, और फिर हम क्या काम कर रहे है, उसमें क्या special है, क्या different है, हम पूरे group का audit कर रहे है, सिर्फ holding का कर रहे है, सिर्फ head office का कर रहे है, इनका internal audit system कैसा है, उसमें भरोसा कर सकता हो कि नहीं कर सकता हो, these are characteristics of the assignment, important features क्या है, उसको ध्यान में रखकर suitable strategy को बनाना पड़ता है, तो important characteristics को समझे और वो समझ के फिर strategy को बनाए, then, our stand for reporting objectives, हमको साल भर में कितनी reports देनी है, quarterly reports देनी है, annual reports देनी हमको, उसके list बनाए, उसका format क्या होगा, communication, reporting and communication, हमको कोई regulatory authorities से communications करने है क्या, फिर हमको दोस्चार्ज विद governance से कितना communication करना है, येको में दिमाग में flow आता है, regulatory authorities से communication, ECWG से communication करना है, हमारे दूसरे auditor से उन से communication करना है, team member से communication कैसे करना है, इसके बार में लिखना पड़ेगा, पिछले बार हमारा experience था, कि team में अच्छा coordination नहीं था, तो immediately हम लोग fortnightly मिलते थे, वही weekly हम लोग मिलेंगे और meeting करेंगे, then P stand for preliminary work, हम लोगों ने, जो हम लोग को और audit प्रोसेस पढ़ रहे थे, तो हम लोगों प्रिलिम्नरी एंगेजमेंट आक्टिविटी, P.E.A. यादा रहे है सब, assignment, initially हम को जो काम करना पड़ता है, preliminary engagement activity, assignment लेना है कि नहीं लेना है, ethical कैसे रहना है, ensigning engagement letter, उससे इतना experience मिलता है, उससे इतना experience मिलता है कि उससे strategy बनाने में मदद मिलती है, जैसे वहां से हम को समझा, इनका legal head बहुत ही जूड बोलता है, भयंकर जूड बोलता है, जूट ही जूड बोलता है, बोले ये, इसकी किसी बात पे straight away भरोसा नहीं करना, इसकी सभी बातों को action evidence से पहले match करना, अगर match होती होंगी तो ही भरोसा करे, हमने strategy में लिख दिया, then F stand for factors, significant factors, significant factors के बारे में यही पे सुचाता है, वहां पे CRIM, चार चीजे होती हैं इसमें, significant factors में, CRIM, changes, risk, significant factors, changes, आप जब भी चेंजे होती हैं, whenever changes happen, changes in the law, changes in financial reporting framework, changes in software, change in accounts team, changes in production process, जब भी चेंज होती हैं, गल्ती होने के चांसे जबर्दस्ट बढ़ जाते हैं, correct, now we are here in a new setup, recording setup, I am over cautious, normally our setup, we press the start button, and stop button, यहाँ पे, it's a new thing, if anything goes wrong, correct, सारे वीडियोज खराब हो जाएंगे, I am more cautious, whenever changes happen, वैसे organization में, अगर कई पर भी चेंज होए ना साहब, बहुत ज़्यादा chances है, कि उसकी accounting में problem होगा, तो changes को बहुत ज़्यादा important, it's a significant factor, रिस्क, यही पे सोचा जाता है, कि audit risk कितनी होनी चाहिए, audit risk हम तय करते है, बहुत ही sensitive client है, listed company है, पूरे दुनिया की उस पे नजर है, 1% audit risk रखेंगे, we decide audit risk कितनी रखनी है, हम discuss भी करेंगे, 1% risk रखना है, हम तय करेंगे, 5% रखना है, हम तय करेंगे, internal control system, हमारे past experience, हम को क्या बताते है, कि यह company के systems कितने strong है, साब systems ना, हमारे audit की मेहनत को, बहुत ज़्यादा impact करते है, system strong है, तो मेहनत एकदम कम हो जाती है, और system weak है, तो मेहनत बहुत बढ़ जाती है, पूरा system, प्रोफेसर ने shortcut दे दिया, particular question का, अरे यार यह तो फटा फट मैं याद कर लूँगा, महनत एकदम कम हो जाती है, और बोले तू पढ़ ले, अरे भाई पढ़ ले, मजा आगे के भाई, तो महनत बढ़ जाती है, तो वैसे system कितना strong है, इसकी उपर बहुत जादा चीज़े dependent है, तो system आपको कैसा लग रहा है, यह तभी आप सोच लो, अभी तक हमने कुछ किया नहीं है, past experience से कैसा लग रहा है, उसके उपर based strategy को बनाए, and M stands for materiality, materiality level क्या होगा, उसके बारे में भी यही पर सोचते है, क्यूंकि यही पर सोचते है, इसलिए 320 डील करता है किससे, materiality से, correct, let's freeze guys, किसकी strategy अच्छी है, Rajasthan CRPF, R for resources की strategy, C for characteristics of the assignment को ध्यान में रखके, strategy को बनाऊ, then R for reporting and communication, then P stand for preliminary engagement activity से, आपने जो सीखा, उससे आप strategy बनाए, then Aakhri मे, F stand for factors, which factors, significant factors, char CRM, changes, risk, internal control system and materiality, अब आईए 30.31, November 18 के RTP में है यह, page number 34, document करना है, तो बुले, document क्या करना चाहिए, हमको तीन चीज़ों को document करना चाहिए, we are supposed to document three things, और वो पहले हम लोग क्या बनाते है, strategy, पहले हम लोग strategy बनाते है, तो आप strategy बनाते हैं, तो साब, strategy को document करिए, उसके basis पे हम details, step by step क्या बनाते है, plan, तो आप plan को document करिए, और फिर उसमें क्या होते रहते है, changes, updates, आप उसको document करिए, तीन चीज़ों को आप document करिए, that's it, या answer खतम हो जाता है, लेकिन फिर institute नहीं मानता, मैंने आपको बताया था, आप कोई भी standard on auditing पढ़ेंगे, तो सबसे पहले basic principle आता है, और फिर उसका explanatory material होता है, तो institute का क्या, पांच मांक का answer बनता नहीं है, तो वो उठाते पहले principle वाली बात को उठाते, और पांच मांक का answer नहीं बन रहा, तो फिर explanatory part लेकिया आते, जिसके अंदर आधी बार वो ही बात repeat होती है, आधी बार जो principle लिखा होता है, उसी को repeat किया जाता है, और क्योंकि बट अब्वियस है, क्योंकि वो explanatory part दस भी stage के पाद होता है, तो वो ही बात फिर से repeat करते, और कभी-कभी और भी कुछ चीज़े add कर देते, तब सुनो, और institute ने जो heading डाली हो, heading भी सही नहीं है, तीन points है, तीनों की heading ऐसी होनी चीए थी, documentation of overall audit strategy, उसके बारे में पहला paragraph है, documentation of audit plan, उसके बारे में दूसरा paragraph है, and record of significant changes, उसके बारे में तीसरा, heading भी institute की सही नहीं है, heading सही नहीं है, they are simply talking about the three things, तो उसमें strategy में ओ लोग बताते हैं, कि सभी किसी भी audit assignment में meetings होती है, important जो seniors होते हैं, जो engagement partners हैं, seniors हैं, उनके decisions होते हैं, audit में क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, की decisions होते हैं, तो उनका कहना है, strategy का record रखते हैं वक, जरूर जरूर से आप record रखिए, meetings कब हुई थी, meetings में कौन सी बाते discuss की गई थी, और उसके conclusion क्या निकले, meetings और उसके conclusion के बारे में, आपने record रखना चाहिए, जब आप strategy का record रख रहे हैं, फिर plan के बारे में, वो लोग बात करते हैं, ठीक है, plan के बारे में, आप सब को पता होगा, plan कितने बनते हैं साब, तीन, पहला plan बनता है, risk assessment procedure का, कि कौन जाकर information इखटा करेगा, और कैसे इखटा करेगा, उसको execute करने के बाद, plan बनता है, further audit procedures में, अगर आपको याद आर होगा, further audit procedure में, एक होता है test of control, और उसके बाद होता है, substantive procedures, तीसरा plan बनता है, as and when required, for implementing other standards on auditing, ऐसे 560 subsequent event के लिए हो सकता लगे, तो उसके लिए बना लो, going concern में दिक्कत है, तो 570 के लिए बना लो and so on, तो वो जो plan की details है, वहापे वो ही लिखा है, कि plan के अंदर nature time extend, record करना पड़ेगा, risk assessment procedures को लेकर, risk assessment के बाद, further audit, procedures, and how to implement other standards on auditing, फिर उसमें तीसरा, significant changes, वो simply समझा रहे, कब change होते है, ठीके कब changes होते है, circumstances बदल जाना, law बदल जाना, F.R.F. बदल जाना, कुछ जगा fraud मिलना, problems मिलना, उस वय से plan बदलता है, उसका भी आपको record रखना है, तो basically strategy, plan और changes के बारे में, और थोड़ी सी जानकारी दे रहे है, और उसका record रखना चीए ऐसा बता रहे है, Is this point clear? ऐसा करने से, आपको दिमाग में simplicity आएगी, Okay, I know what this paragraph wants to say, and this is not something different. Is this point clear? November 18 के RTP में, आपे लिखाया मेने refer notes, what are the advantages of planning? में नहीं समझा नहीं क्या बूल रहा है? अच्छा सवाल यह है कि, हर standard में आखरी में यह बाते लिखी है कि, हमने इस standard से related क्या documents को maintain, करना चाहिए, तो क्या हम हर बार 230 ऐसे का reference दे, answer is no, बच्चे फिर ऐसे ही करते है, जब भी documentation आता 230 लिख देते, जब भी risk आता 305 लिख देता है, जब भी proser आता 330 लिख देते, I don't think it is a good approach, जबरदस्ती के standards को भरना है, उससे paper check करने वाले को ऐसा लगता है, ये जबरदस्ती answer लिख रहे है, आप लोग को ऐसा लगता होगा money-man, कि मैं जितने ज़्यादा essay लिखूँगा, जितने ज़्यादा मैं sections लिखूँगा, उतना मेरा answer बहुत भीतरीन बन रहा है, मेरा impression बढ़ते, जा रहा है, तो मैं आपको बता दू कि आप relevant answer, definitely background लिखिये, explain करिये, लेकिन relevant चीजे ज़्यादा लिखने कोशिश करिए, जिसे अगर ये question है, आपको पता था, तो फिर आपको ठीक है, आपको पता है, तो फिर आपने उसको चीजे changes करने नहीं चीए, क्या है, अभी 230 में क्या लिखिया, मैं आपको पता हूँ, अभी वो, मतलब I don't know if that will be targeted, इंटर में होता है, documents ऐसे maintain करने चाहिए, कि कोई experience auditor आकर file open करे, तो उसको चीजे समझ में आ जाए, इस तरीके से, इस format में, इतने detail में, documents को maintain करना चाहिए, ये एक general principle है, ऐसे 230 का, correct, institute के answer में आपको 230 का reference मिलने वाला नहीं है, क्योंकि उन्होंने इसको उठाया directly ऐसे 300 से, correct, वहां से लिया, मतलब मैं बुलूंगा, मतलब फिर ऐसा होगा, आपको standard tool बाना पड़ता है, फिर जहां document word आ गया, तो 230 हर जागा, तो फिर पाच लेगा, कि 50% answers में, 230 लग गया, तो ये तो ये नट रोट बोपर अप्रोच, फिर ऐसा लगता है कि, बच्चा जबर्दस्ति एंसर बना रहा है, इस ट्राइं जस्ट्राइं तो पुट एवरिधिं वदी नूस, क्या, आप नोट्स में, पेज नंबर 1.6 पर आई है, वहाँ पर 30.32 करके ये नो दिया हुआ है, देखो, क्रॉस रिफ्रेंसिंग दिये, अगें, अगर आप देख चुके हो कि, आई प्रिफर फ्लो, अगर फ्लो मिले तो मैंने बस वह फ्लो में चीजों को लिखा हुआ है, बहुत सोथ समझ कर अगर आप प्लान बनाओगे, तो आपको बहुत मदद मिलेगी, सही टीम को सिलेक्ट करके, ठीक है, सही टीम को सिलेक्ट करके, वर्क असाइन करने में पहला एडवांटेज, बहुत अच्छे से सोथ समझ के प्लान बनाओगे, तो आपको पता होगा, मुझे कैसी टीम चाहिए, आप अच्छा सिलेक्शन कर पाएंगे, अगर आप लोगों को अच्छे से बताएंगे, क्या काम करना है और कैसे करना है, या अगर आप लोगों को पहली बता देंगे, अगर अच्छे से प्लानिंग करोगे, इंस्ट्रक्शन उसको दोगे, तो बंदे को पता है कि यह मेरी जिम्मेदारी है, और वो उसको अच्छे से रिस्पोंसिटी अकाउंटबिटी से काम करता है, यह एडवांटेज है, टीम सिलेक करने में, काम असाइन करने में एडवांटेज होता है, अच्छा प्लान बना कर दोगे, तो वो जिम्मेदारी से, अकाउंटबिटी से काम करेगा, यह उनका काम आसान कर देता है, जूनियर्स को पता होता है, यार मुझे क्या काम करना, इस वेरी गुड फर दें, ऐसा करने से कोई भी इंपॉर्टेंट एरिया छूटता नहीं है, सारे इंपॉर्टेंट एरियास कवर होते हैं, देर इस नो ओवर लुकिंग, जो प्रॉब्लेम आने वाला है, हमको पता था, एक्सपर्ट की ज़रत रगने वाली है, पहले सी हमने एक्सपर्ट से बात करके रखिये, पोटेंशल प्रॉब्लेम पहले ही हम सोच के रख चुके थे, खुद का काम करने में बड़ी आसानी होती है, अब खुद का काम होने के बाद, कोडिनेशन विट अदर ओडिटर, अरे दूसरे ओडिटर से बात करना है, तो पता तो होना चाहिए कि मेरा काम कैसे शुरू हो रहा, कौन सा एरिया कब खतम होगा, कब मैं उससे आके बात करूँगा, कोडिनेशन में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है, सीनियर को मदद मिलती है, और इट सूपरवाइस करने में, कंट्रोल करने में, सूपरविजन में उसको पता होता है, कि भाई दूसरे हफते तक इतना काम होना चाहिए था, तीसरे हफते तक इतना काम होना चाहिए था, नहीं हो रहा, तीम को बोलो नम्मरा फार्ज बढ़ाएंगे, एक्स्राबंदो को लगाओ, कुछ जादे ये लोग फार्ज जारे हो सकता है, इंडेप्ट चेकिंग नहीं कर रहे है, शूपरवाइस करके, कंट्रूल करने में, भाई साब अगले साल बहुत मदद्ध मिलती है, अगले साल की कीम काम शुरू काईसे करती है, फिछले साल का टांदेक करके, मतलब ये साल तो खतम हो गया, अगले साल जडवांटेज है, और लोग बोलेंगे, आप निगलिजन थे, ऐसे कैसे निगलिजन थे, पुरा प्लान रे पास नुमा, प्लानए मेरे पास नू, जॉट पॉफ were designing your audit procedures when you're designing your particular assignment. देखो फ्लो में सब अच्छा प्लान मना है तो, selection में आसानी, assignment of the work में आसानी, लोग को अच्छे से काम समझा होगे तो, responsibility, accountability से काम करेंगे, junior scale लिए काम करना आसान हो जाएगा, it will be very easy for them to work, काम करते वक सारे important areas cover होंगे, कोई overlooking होने वाली नहीं है, problems पहले से हम लोग सोच कर उसको solve तर लेंगे, हमारा काम बहुत बढ़िया हो रहा है, और हमारे काम के बाद किससे कोडिनेट करने में आसानी होगी, coordinating with other auditors, उनसे कोडिनेट करने में भी हमको आसानी हो रही है, correct, senior को फाइदा है, supervision में कि इतने समय तक क्या होना चीए था, control करने में, धीरे जा रहे तो क्या करना, पास जा रहे तो क्या करना, supervision control में, इस साल का assignment खतम हो गया, अगले साल भी इसका फाइदा है, और आज से 2-3 साल बात कोई मेरे पर इलजाम लगाएगा कि मैंने निग्लिजेंटली काम किया तो उसको प्लान बताऊंगा, यह प्लान था और ऐसे एग्जेक्विशन था, I am not negligent, तो साब, देखोई, benefits of planning आपको लगेगा चिलर है भी, लेकिन exam में जब आता है ना, तो points गिरने चीए सही, करेक्ट और November 18 के RTP में इसलिए पढ़ रहे है, यह तो final level पर तो पढ़ता भी नहीं है कोई, ध्यान देगे, Now, ऐसे 315, इस portion को नहीं पढ़ेंगे, उसके बिना भी काम हो जाता है, जयान नहीं है, और अब यह समझ जाए, बहुत सिंपल सा, risk और उसके components, risk और उसके components को ऐसे 200 में define किया गया है, but it is more relevant to study it here, क्या लिखा है बहुत आसान, किसी भी assignment में आप जाते हो तो थोड़े समय के लिए, यह अजूम कर लो कि internal control systems नहीं है, assume that there are no internal control systems, and then think, because of nature of business, nature of people, nature of circumstances, which assertions can go wrong, कौनसे assertion में आपको material misstatement मिल सकता है, individually or in aggregate, वो areas को आपने mark करना चाहिए, inherent risk, जब आप internal controls नहीं है, ऐसा assume करोगे, तो आपको real nature समझेगा, business का, उसके assets और liability का और लोगों का, इसके थोड़ी दर के लिए assume करो, क्या assume करो, internal control systems नहीं है, अगर आपको आपका real nature समझना है न, तो कभी यह सोच के देखो, जब आपको कोई देखता नहीं है, तब आप कितनी पढ़ाई करते हो, वो आपका real nature है, अगर ठीक है किसी का ध्यान है, आप जब कोई behave कर रहे हो, that is not your real nature, जब आपको कोई observe नहीं कर रहा है, तब आप क्या करते हो, that is your real nature, वो ही बात को यहां पर लिखा गया है, इससे हम को समझ में हैगा, inherent risk, business के nature, लोगों के वजय से, circumstances के वजय से, क्या risk निकल कर आ रही है, एक्जामपल दे रहा हूं, retail industry, retail industry में अगर systems ने होंगे, सबस्यादा गढ़बड किस में होगी, cash and stock, नजर हटी, दुरगटना घटी, और एक होस्ते वाले तो और ही खतरनाक होते है, किराना शॉप जनरल स्टोर्स पर आते है, भीड एक्दम, भाईया यह, भाईया वो इदर दुर तिन चीज़े गाया हूं, retail, नजर हटी, दुरगटना घटी, सबसे अगर internal control systems नहीं होंगे, तो सबसे अधा गढ़बड होंगी cash or stock में, ऐसे हर business में अलग-अलग areas होते है, coaching classes के हम बात करू, rent fix होता है, electricity का government bill भेजती है, salary fix होती है, कहां पे गढ़बड हो सकती है, it can be fees collection, fees collection में गढ़बड हो सकती है, it can happen books का जो sale है, revenue collection में गढ़बड हो सकती है, correct, it can happen कि अब ज्यादा दिमाख लगा लिया, बोले sir इतना knowledge बाट रहा है, तो use भी कर ले बोले उसका, उसको implement भी कर ले ते बोले, let's बोले sir collusion समझाते हैं, हम करके देखते हैं, correct, जो fees collect करते हैं, भाहिया इदर आओ, 500 आप ही रख लो यार, 500 आप रखो, 2000 छोड़ दो, correct, there can be, there can be risk, there can be, there can be risk, ठीक है, in fees collection, अगर मैं बात करता हूँ, टेलीकॉम की, टेलीकॉम की बात करता हूँ, तो billing is the very complicated thing, बहुत ज्यादा complicated है, फिर अगर मैं बात करता हूँ, jewelry की, तो gold purity and diamond valuation, ऐसे हर business में अलग-अलग जगह आपको risk मिलेगी, तो उसको हम बोलते है, inherent risk, तो अगर suppose example, 100 item है business में, और आपने जाके सोचा, कहां गलती हो सकती है, आपको सिफ 40 item मिले, वहाँ पे आपकी है inherent risk, अब अगर आपको inherent risk को compensate करना है, तो आपको बहतरीन internal control systems चाहिए, लेकिन अगर, chances that, internal controls are not able to, internal controls are not able to, prevent, detect or correct, material misstatement, मतलब कौन सी risk है, control risk है, बास समझ रहे साब, अगर ये दोनो risk को combine कर दू मैं, दोनो risk को combine कर दू, तो मुझे पता चलेगा, what are the chances that, misstatements will reach financial statements, what are the chances that, data in financial statements, is having material misstatements, क्या चांसे से, ये financial statements में material, misstatements रहेंगे, उसको मुलते है, risk of material, misstatements, chances that, financial statement, which are presented to, auditor, which are presented to, auditor, before we start the audit, that risk is called as, risk of material, misstatements, 100 atoms थे suppose, कितने अटन थे, 100, 100, 100 मैं से इन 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 इस किसने मिली थी, 40, सब लोग मेरे सवालों का जवाब देंगे, guys we have to make, ठीक है, be enthusiastic, if you are not enthusiastic, you are ungrateful to the mighty God, आपके पास समय उसको यूज कर लो ने अच्छे से, खोड़ा enthusiasm दिखाओ, और life में enthusiasm से जीना सीखो, correct, आधी जनता परेशान है, past guilt को लेकर, mistakes को लेकर, regrets को लेकर, आधी परेशान है, future को लेकर, आधी परेशान है यह है, ठीक है, fan नहीं चल रहा है उसको लेकर, बस तुम परेशान रहो life में, समय तो जा रहा है, be enthusiastic, बराबर, छोटे छोटे सवाल पूछें, उसका जवाब तो थोड़ा जोश दिखाओ, ध्यान नहीं, नहों, तो बहुत ही आसान है, कितने items साब, 100, जाते से हमने देखा, system नहीं अगर, तो किती जा गलती हो सकती है, 40, फिर हम लोगों ने जाके देखा, यह 40 जगा पे, internal control systems कैसा है, हमको पातला, 25 जगा पे बैतरी नहीं है, 25 जगा पे गलतियों को पकड़ लेगा, कोई problem नहीं है, लेकिन 15 जगा पे weakness है, मतलब यह 15 ऐसी चीज़े है, ठीक है, 15 ऐसे items है, जहां से गलतिया पहुचेगी, कहां पे financial statements में, तो 15 जगा क्या मिलेगा आपको, risk of material misstatement, Is this point clear? यह जो पूरा left वाला पार्ट है, यह जो पूरा का पूरा left वाला पार्ट है, ठीक है? इस complete left part, यह management के हात में सब, किस के हात में? Management, हम कुछ नहीं कर सकते उसमें, हम कुछ नहीं कर सकते, के, we can only identify and assess, we can only identify and assess. अब हमारे हात में क्या है? हमारे हात में? Detection risk, what is detection risk? Chances that, chances that audit procedures will not be able to identify material misstatement, that will be called as detection risk, yes, no. वो डिपन करता दो स्पें, sampling and non-sampling risk. यह क्या होता है? Chances that audit procedures fail, auditor's conclusions go wrong, because of sampling process, because of sampling process. यार सही sample select नहीं हुआ, it is not representing population, उस वज़े से conclusion गलत हो गया. ठीक है? उसको हम लोग बलते है, sampling risk. What is non-sampling risk? Chances that conclusion goes wrong, not because of sampling, लेकिन वो sample की उपर तुमने जो audit procedure लगाई, वो इनप्रोप्रेट थी, वो incomplete थी, उसको careless नहीं लगाया, उसका evidence बराबर interpret नहीं किया, that is non-sampling risk. Sample गलत select किया, उस वज़े से गलत हो गया, that is sampling risk. उस पर audit procedure बराबर नहीं लगाई, उसके वज़े से conclusion गलत हो गया, that is non-sampling risk. यह जो पूरा part है, यह जो पूरा part है, यह किसके हाथ में सब? auditor के. auditor, detection risk को inversely adjust करेगा, कैसे adjust करेगा? inversely, जहाँ पर risk of material statement, ज्यादा है, वहाँ पर इतनी ज्यादा मेहनत करेगा, इतने बड़े sample लेगा, इतनी ज्यादा process लगाएगा, कि उसके आज से गलती ना हो, ठीक है? उसे आज से गलती बहुती कम हो, ऐसा है, मतलब inversely adjust किया, और जहाँ पर RMM कम है, he can afford to relax, आराम से बैठो जा चेकिंग मेही की तो भी चलेगा, ऐसा करने से ही वह efficient और effective बन पाएगा, हर जगा equal मेहनत करेगा, तो he will not be able to do the audit, परावर वह पूरा audit अच्छे से नहीं कर पाएगा, इस point clear, मतलब अगर बारिश का सीजन चल रहा है और municipal corporation बोलती ही पानी अच्छा नहीं है, तो बहुत जादा रिस्क है, रिस्क हाए है तो बेटा aqua guard उससे पहले purifier करवाओ, उसके बाद में कोई chemical है वो दालो, फिर एक boil भी कर लो, फिर उसको चान भी लो, और उसके बाद में पानी पियो तो आप बहुत जादा महत्त कर ता कि कोई problem नहीं हो, यह पर आप trekking के लिए हमालाय पे गया और वहाँ पे fresh water आपको मिल रहा है जर्नों से, वहाँ पर रिस बहुत कम है, आपने आपकी बॉडल निकाली, ठीक है पनी लिया और पी लिया, you can afford to relax, ऐसा करने से ही आप efficient और effective बन पाएंगे, now listen, now what is audit risk, chances that final opinion which is given by the auditor, that opinion goes wrong, that is called as, that is audit risk, उसको हम लोग audit risk बोलेंगे, इसमें लेकिन एकी चीज़ कवड़ है, chances that auditor gives clean opinion, when modified opinion was required, chances कि वो सब clean देके आ गया, जबकि financial settlement में गलतिया थी वो पकड नहीं पाया, final opinion उसका, final opinion गलत हो जाएगा, वो clean opinion देके आ गया, जबकि उसने क्या करना चाहिए था, modified opinion देना चाहिए था, that is what audit risk, बात समझ रहें के सब, quickly दोनों combine करेगे तो क्या मिला आपको सब, audit risk, यहां पे एक बात लिखिए, not include करके बाकी तो सारी बाते हमें देखी, not included क्या लबात लिखिए, देख ली जए, audit risk में दो रिस्त नहीं आती है, audit risk में दो रिस्त नहीं आती है, chances that auditor gives a modified opinion, he gives a, he gives modified opinion, modified मतलब किती जाती है, या तो qualify, या तो adverse, या तो disclaimer, chances that he gives a modified opinion, when unmodified was required, बुल ऐसा प्राक्टिकल लाइफ में इसके चांसे निगलिजिबल है, आपने चीप मारी है, ज्यान देंगे, करता है, now, chances that we give, chances that we give, modified open, when clean was required, इसके chances, बतलब auditor बोलना, गल्तिया है, जबकि गल्तिया नहीं थी, या बोले, negligent chances है, इसके standard उसको cover नहीं करता, definition में, इसके चांसे ही नहीं है और दूसरा audit firm की business risk क्या है, audit firm की business risk क्या है, वो भी cover नहीं होती, sir मतलब क्या, गलत open देने से audit firm का नाम खराब होगा, audit firm का नाम खराब होगा, उसके clients कम होगे, उसको fees कम मिलेगी, उसका future कम हो जाएगा, यह risk भी cover करता नहीं है, audit risk is very simple, क्या chances है कि हम clean open देके आजाएंगे, जबके हमके क्या करना चाहिए था, modify करना चाहिए, अब यहाँ पे एक equation है, जो बहुत famous है, बच्पन से आपने पढ़ाओगा, देखो अभी मैंने आपको सिखाया, inherent risk से audit risk, मतलब छोटे component से बड़े के तरफ में लेका गया, अब इसी को opposite पढ़ने का देखो जिस्त मेने आपको बाता मेरी वर्डिंग कैसे वह आपने यूस करनी चाहिए, audit risk, मेरा opinion गलत होगा, यह depend करता है, जिस चीज का मैं audit कर रहा हूँ, वो financial statements कितने गंदे है, वो financial statements कितने गंदे है, that is risk of material, misstatement, और मैंने उस पे कितनी मेहनत किया, that is detection risk, मेरे हाथ से opinion गलत हो जाएगा, that depends, that depends करता है, कि financial statement कितने है, गंदे है, और मैंने उस पे कितनी मेहनत किया, फिर financial statement में कितनी गलत कि होगा, that depends, कि business में inherent risk कितनी है, और controls कैसे है, control risk, so ultimate equation बनता है, open गलत कितना है, और depend on inherent risk, control risk and detection risk, yes, no, audit risk को ताय किया जाता है, audit risk is decided at strategy level, strategy level के suppose हम मैं बोलता हो, कि हमने तै कर लिया, 0.05, 5% रखेंगे, inherent risk जाकि हम लोगों ने measure किया, 40% chance से गलती होगी, 40% chance इस एरिया में गलती होगी, और फिर, control risk, controls बोले 50%, 50% chance से control fail होगा, 40% रखेंगे, 40% chance से 50% chance से की गलती छूड़ जाएगी, मतलब कितनी गलती होगी पहुच जाएगी, financial statement से 20%, समझ रहे के सब, 40% chance से क्या होगी, गलती होगी, उसमें से आधी गलती होगी, उसमें से आधी गलती होगी, मतलब कहां तक पहुची हो, financial statement से, detection risk हमेशा balancing figure मिलता है detection risk you will get as a balancing figure, 25, listen, अब मेग statement बोलो, देको समझ में आता है, detection risk should be inversely adjusted in such a manner, detection risk should be inversely adjusted in such a manner, so that audit risk remains within acceptable levels, detection risk को इस तरीके से adjust करो, ताकि जो resultant काँसी risk है, audit risk है, वो it is within the acceptable limit, अगर हम 25% रखेंगे detection risk को, तो अपने आप, हमारी audit risk 5% के 5% तक रहेगी, इसमें अभी exam में कई तो question था, जहां पर equation के थूरू missing data को compute करना था, calculation करना थे, detection risk को इस तरीके से, detection risk को इस तरीके से adjust करे, ताकि, so that audit risk remains within acceptable limits, audit risk हम कितना sensitive client है, listed है, कितने regulations है, कितने लोग interested है, कितने लोगोने पैसा लगाया है, इन सब को ध्यान देकर हम लोग चलते है, ठीक है, पहली हम लोग टाय कर लेते है, 33 को माक करेंगे, assertion हम पहली पढ़ चुके दगर आपको आदे, कितने तरह का data होता है, चलो उसकी पहले, all the information which is given in financial statement, that is, all the information which is given in financial statement, that is, assertion, जो साफ साफ लिखा, that is, explicit assertion, जो लिखा नहीं लेकिन assumed है, understood है, that is, implicit assertion, to know, जो लिखा नहीं, उसमें confusion हो सकता है, इसलों उन्होंने बस समझाया है, उन्होंने बहुत research, ऐसलों लिलते है, information which is generally assumed by the investors, ठीक है, that is, assertion, और जहां पे misstatements, गलतिया, हो सकती है, जितनी भी जानकरी दिये, वो क्या है साब, assertion, जो लिखा है वो, explicit, जो लिखा नहीं, जो assumed data is implicit, वो किस ने हमको बता है, standards ने हमको बता है, data किते तरह का है, तीन, transaction, balance, disclosure, तो assertion भी किते तरह के है, तीन, और यह आपने marking भी कियोगी, यह में 19 के mock, फिर आई है, 36.50, में 19 के mock test paper में, और में 19 के RTP में, दो जगा, मतलब यह उन्होंने वो सेम चीज़ कुछी, that was simple calculation, वो simple यह जो अभी हमने equation था, equation लगाना था, और उसके साब से detection risk को निकालना था, और उन्हें वो calculate करके बताया, कि deduction risk को 40 टका रखो, और ऐसा रखने से, आपकी audit risk है, it will be within the acceptable limit, क्योंकि सारी definitions 200 में, लेकिन उसको 200 के साथ पढ़ना कोई sense नहीं बनता, कुछ तमचता नहीं वाता हो, क्योंकि उसको हम जोड नहीं पाई तो उसको हमने इस लिएपे, आप लिखिये है कि definition given is essay 200, then, but how to identify the risk, this is explained in essay 315. 5. घथ तड़ारहरएँ बुले आप रॉर जोड़ारम बुरमाइ बुले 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 तड़ारहर। अच्छा अ च्छा अ-च्छा ग्ये देखो जितनी गर्मिशर आपको लग रहे है उसके ज्यादा मुझे कि यहां लाइट है, तो बोले वही तो प्रॉब्लम है तुम गर्मिशर बेची कुछ नहीं, द्यान नहीं, नौ लिसन, रिस्क, अब रिस्क क्या यहां जान चुक है, रिलेशन जान चुक है, नौ, इन्फरमेशन कलेक कैसे करना, that is risk assessment procedure, यह कोशन आता है exam में, तो वहां पर आपको समझाना पड़ता है, सबसे आसान होता है, बैठ कर इंक्वारी करो, क्या करो, इंक्वारी, थोड़ी सी और मैनत करनी है, ठीक है जाके खड़े हो जाओ, देखो अलग कोशन है, कि risk assessment procedure मतलब, जानकारी कैसे इखटा करना चाहिए, अभी यह कोशन है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर question identify करना, जुरूरी पूछा क्या है, risk assessment procedure मतलब, इसका वहाँ पर मतलब है, how to collect information, अब यहाँ पर बता है, कौन सी जानकारी इखटा करना, understanding entity and its environment, तो देखि बहुत ही आसान है, सबसे पहले आप economy का knowledge दो किसका, economy, economy से छुटा, industry, industry में सबसे बड़ा आदमी, regulator, regulator की उसके बाद में, उसकी फिर company, company में बड़ा आदमी, owner और उनके governance structure, समझ रहें के सब, सबसे बड़ा, economy, और यह सब जवाब देंगे सबसे बड़ा, economy, को हैं सुचा, industry, industry में, regulator, उसके निचे company में, owners and governance structure, फिर पैसा कहा से आ रहा है, ठीक है, financing, type of financing, फिर पैसा आने के बाद, investments, पहले financing structure, उसके बाद, types of investment, कौन से कौन से business में पैसा लगा है, कौन से region में पैसा लगा है, फिर investment के बाद, उसके बाद, operations, manual operations है कि automated operations है, फिर operation की accounting के लिए, financial reporting framework, फिर financial reporting को कौन पढ़ता है, selection and application of accounting policies, फिर apply करने के बाद, financial statements कैसे बने, financial performance, ये performance, objective को achieve हम कर पा रहे है कि नहीं कर पा रहे है, और objectives and strategies लिख दो, कि हमारी strategies काम कर पा रहे है कि नहीं कर पा रहे है, ये सारी and strategies, ये information कलेक करनी चीए, इन से हम को समझ में आएगा, कहा पे गल्ती हो सकती है, all this is very important information, हर जानकारी से हम को पता चल सकता है कि financial statement में कहां पे गड़बड हो सकती है, understanding entity and its environment including internal control system. Now, C&O 40 पे आई है, पहले क्या पड़ा साहब, risk, क्या पड़ा साहब, risk और उसके component, उसके calculation, risk अगर आपको पता करनी तो पहले क्या इखटा करनी पड़ेगी, जानकारी, तो क्या जानकार इखटा करना, understanding, entity and its environment. Now, including internal control system, जान देंगे, ये components हैं, I find them extremely important. ये आप पहले भी, ठीक है, जान देंगे, कोई शॉटकर गड़ा अतनी extremely important. आज बड़े-बड़े corporates हर कोई internal control system के भरो से चल रहा है, systems are very important, अगर system अच्छी है, तो auditor का काम आधे से भी आधा हो जाएगा, it will drastically reduce, बहुत ज्यादा काम हो सकता है, ठीक है? Now, इसलिए हमारे लिए बहुत ज्यादा दुर्री है, internal control systems को समझना, तो हमको उसके components, 315 में उसके components समझाए, बहुत ही आसान, सबसे important, control environment. What do you mean by that? What is attitude? What is attitude, ability, awareness and action taken by TCEWG? Those charge with governance and management towards internal control system, उसको बोलते control environment. Example दे रहूँ, ठीक है? One other example नहीं, बहुत है? ठीक है, सर आपका नहीं से अनन्द, तो आनन सर हमारे, होनार, बुद्धिमान, शक्तिमान, ठीक है. आनन सर चार्ड अकाउंटन बन गए है, and he gets a job in a big company. पहरे दिन जाते है, तो दर्वाजे पे रुखे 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 जाओ, ठीक है. ठीक है, ठीका लगाते है, ठीक है, गेंदे के फूल की माला, फिर बोलते है, एक ये बेल्ट आपको पहनना पड़ेगा, देखे जैसे पुलीस वाले पहनते हैं, फॉर गंत, ये एक बेल्ट आपको पहनना पड़ेगा, बोले देखे, पूरे कमपनी में सबने बेल्ट पहना है, और उसमें ये आपको एक किताब है, ये किताब आपको रखनी पड़ेगी. सबसे पहले, साथ दिन आपको बताया जाएका इस किताब को पढ़ना कैसे, इंटर्पीट कैसे करना है, इंप्लीमेंट कैसे करना है, अगर आप इसके हिसाब से चले, तो आपको दो महने में प्रमोशन भी मिल सकता है, ने तो आप दो हफ्ते में बाहर भी हो सकते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे है जो लोग फॉलो कर रहे है उनको रिवाड करेंगे जो नहीं करेंगे उनको निकाल देंगे एक्षन ले रहे है उसके बेसिस पर उसको बोलते है विरी स्ट्रॉंग कंट्रोल एन्वायरमेंट ऐसे इसमें एक एक बात जो लिखी जाती है उसको इंप्लीमेंट किया जाता है यह दिए इंप्लीमेंट अपोजिट है तर ने जोइन किया जोइन करने के बाद गेट पर कोई मिला भी नहीं बोले एक घंटा लागा खुद यह दूनने के लिए बैठना गाया है तो दो मैने बाद एक किताब कोई फेक्के गय देश के अपर उसके पहला पेज नहीं था ठीक है किताब पीली पड़ चुकी थी पूचा किसी को मालूम कुछ भी नो वन नोज एनिधिन के वली है क्या यह थीक है फिर बोले तुम लोग क्या करते है बोले टिफिन खाने के लिए हम लोग उसकरते है और बोले जो इसको फ अब बोले पाइंगे अगर बेकार है तो बाकी पॉच्छ नहीं चल पाएंगे वैसे ही बच्चों के लिए सबसे इंपान था यहाँ पे स्टडी एंवर्मेंट यहाँ पे स्टडी एंवर्मेंट बहुत जाए दुरूरी है थेन कमस भीजिग यह थीज बराबर हमारे मजे म लेकिन माना एंटिटी बहुत सीरियस है इंटरनल कंट्रोल सिस्टेम को लेकर अच्छा है लोग अबिलिटी है अवेर्नेस है एक्शन लेने को तयार है बहुत बढ़िया लेकिन उससे सिफ अके लिए उससे बात निए बनेगी अब आपको पता है आज क्रेट में कौन सेफ नहीं किसका एंटेटी का रिसक असेस्मेंट स्थ dir medidas अ की सग्री yönडित हो सकती है डोई वाट इन से बड़ी बड़ी कंपनीज में आपका दिखेगा इंगलती हो सकती है कितनी बड़ी गलती हो सकती है, बताते हैं, फिर एक बार गलतीया पता चल गई, तो उसको compensate करने के लिए आपने क्या procedure बनाई, जैसे purchase में गड़बड हो सकती है, आपने क्या segregation of duty, आपने purchase को चार लोगों में बाट दिया, segregation of duty, that is a control activity, आपने approvals लगा दिया, that is a control activity, आपने detail record keeping लगा दिया, that is a control activity, आपने daily purchase report लगा दिया, that is a control activity, आपने fortnightly supervision लगा दिया, that is a control activity, तो आप कैसे compensate कर्रे वो, that is a control activity, लेकिन पहले पता होना चाही न, what things can go wrong, और इत्ता तो आपको कंटिनेस्टे मोनिटर करना पड़ता है कि सिस्टेम में कोई चेंजेस्ट चाहिए क्या, इडिशन चाहिए क्या, डिलेशन चाहिए क्या, अप्गरडेशन चाहिए क्या, उस वल ते मौनिटरेंग कंट्रोल, ठीक है, इक्सपर्ट को बुलाना, इंस्पेक्शिन करवाना, मौनिटरिंग, कं ट्रोल, इंटर्नल अवृदिक करवाना, मौनिटरिंग, कं ट्रोल, ठीक है, और इन शब को सपोर्ट करना के लिए, गूद इंफोरमेशन सिस्टेम, और इंसरोड थे खोग्रोजी, तभी आप की सारी चीजे अच्छे से कर पाओगे, these are the five components, quickly, सबसे बेस में क्या था, control environment, उससे अकेले से बात निए बने होगे, पता होना क्या गलू हो सकता है, this energy का risk assessment process, risk पता करने का compensate करने के लिए, control activities, फिर उसमें changes के लिए, monitoring, monitoring control, इन सब को support करने के लिए, information system or information technology, now listen, ये अब November 18 के RTP में दाला इन्होंने, control environment, communication of integrity and ethical value, आईए नोट्स पे, नहीं नोट्स पे, कोई बाते, याई पे ध्यान दीजे, ध्यान दीजे, अब सवाल इतना ऐसा पूछा इन्होंने, इन्होंने पूछा है, the effectiveness of controls cannot rise above the integrity and ethical values of the people who create and administer and monitor them, explain, उनका कहना है, systems कितने अच्छे होंगे, कितने अच्छे से implement होंगे, कितने अच्छे से result आएंगे, वो depend करता है, system को बनाने वाले लोग जो है, वो खुद कितने, ठीके, उनकी खुद की integrity कितनी है, उनके खुद के ethical values कितने है, उस पर depend करेगा, explain, अब आपको बता दू, institute महान है, institute क्या करती है, दाहुदे, पूरा समझ में आता है, how they draft the paper, they first select the paragraph, yes, they first select कि ये answer रहेगा, क्योंकि खुद draft करने जाएंगे तो डर होता है, कुछ चीज़े गलत हो जाएगी, लोग justification मांगेंगे और draft करने में महनत बहुत लगता, फिर क्या करते है, बिल्कुल ऐसी होता है, पहले select करते है, ये अच्छा लग रहा है, ये रहेंगा answer, अब इस पर क्या draft करना है, question, और question कैसे draft करते है, generally they do two things, इसलिए first line पकड़ते हैं ये तो last line पकड़ते हैं, first line पकड़ लेते हैं और उसको question में दाल देते, what, why, how दाल देते हैं, comment, या फिर एक word comment, explain, इसलिए first line पढ़ना बहुत important और last line justify, examine, evaluate, ठीक है, now listen, अब इन्होंने जो बात लिकी बिल्कुल सही है, जो व्यक्ती खुद बनाता है system को, उसकी honesty कितकी है, वो कितने integrity है, उस पर depend करता है कि system कैसे होगा, but ये एक sentence है, answer में उसके बारे में कुछ explain नहीं किया है, answer में short पर ये explain किया है, integrity and ethical values depend on who create, administer and monitor, वो ही sentence repeat किया है, फिर आगे हो बताते हैं कि company में कैसा environment होगा, that depends कि ethical and behavioral standards of entity, वो policy statements, code of conduct, company के अंदर कितना अच्छा environment रहेगा, depend करता है, उनके खुद की policies और code of conduct कितने अच्छे से बनाकर communicate की गई है, अगर बहतरीन अच्छे से clearly बनाकर सबको communicate किया गया है, कि क्या सही और क्या गलत है, सबको समझाया हुआ है, तो definitely एक अच्छा ethical environment बना रहेगा, जैसे actual infosys, बहुत high ethics पे चलते हैं, भयंकर high ethics, startup, ठीक है, ITC, no comments, तो आपके ITC में तो जब आप interview के लिए जाओगे, तो पहले तो आपको ये लिखना पड़ता है, वो बोलते हैं कि ये हमारे ethical values है, आपके ethical values इससे कैसे match होते हैं, वो explain करो पहले, तो लोग बोलते हैं, सर मैं तो काश तक सोचा ही नहीं कभी, कि मेरे ethical values क्या है, कोई नहीं सोचता है, तो उस दिन आदमी सोचता है कि मेरे लिए life मेरे value systems कैसे है, value systems कैसे है, सब बोलते हैं बल्कुल सही, लेकि जब questions पूछते हैं सब समझ में आता है, कि क्या आपके ethical values भी ऐसे, बोले नहीं चाहिए कोई ज्यादा होशार आदमी, बहुत होशार आदमी है, बहुत काबिल है, फैल जाके secret leak कर दे, क्या मतलब है, doesn't make sense, नहीं चाहिए ऐसे लोग, reasonably intelligent आदमी है, अच्छे से काम करने के लिए तयार है, लंबे समय तक we are happy with it, ये note कर लिया ना भई, पड़ाफट कर लो थोड़ा आसानी हो जागी समझ में, नहीं तो कोई note कर लो मुझे खल आपको एक देना था हो चार्ट क्या देना था हो, types of due diligence ये भी देदूंगा नहीं यार, pdf बनाऊंगा तो बस में कोई list देदेना, cut cut cut, pdf बना कर, लिख लो खड़ा फड़, समय समय समय, नहीं वो टेलिग्राम पर क्या आदियम्ता को समझेंगा नहीं हुआ, आप दिमाग बोले करना क्या है, बोले सदिया क्यों है, ठीक है, नहीं that specific driven कोई समझ में आए, ठीक है, नहीं तो बोले सर्फ ये आप समझा भी दो उसको, बस यही कर देना, निकलिया भई, देख आज पैन बन देना तो हर आवाज आ रही है, सर को किती मेनत लगी skills वो packet open करने में, ताकि आवाज ना हो, बराबर अब धीरे धीरे चने चबाने में, सर उसके बाद खाए, रोटनों, हो गया भई, क्या, एप में वीडियोज, साथ आट बर, सही में क्लास प्लस तॉल में सुधरना चाहिए, क्लास प्लस करके आप है, वहाँ पे और्गनाजेशन कोड और अगर आप दालोगे, अगर आप अप में जाएंगे, तो स्टोर करके वहाँ पे एक है, तो आप में जाएंगे, तो स्टोर करके वहाँ पे एक है, स्टोर होता है, तो स्टोर जाएंगे तो वहाँ पे सूपर रिविजन, CA, फाइनल आपको मिलेगा, उस पे क्लिक करोगे, कॉंटेंट पे जाओगे तो दो मिलेंगे आपको, एक 18 hours का और एक 9 hours का है, फास ट्रेक के साथ जो रिकॉर्ड होता है वह 9 घंटे का है, तो यह question recently number 18 के RTP में आया जो उसमें simple सी बात लिखी है, कि येस जो लोग इसको बना रहे उस पे depend करता है, और वो लोग कितने अच्छे, कितने अच्छी policies, कितने अच्छी policies बना रहे, और कितने अच्छी से communicate कर रहे हैं लोगों को उस पे depend करता है कि ethical environment होगा कि नहीं होगा, एक statement आता है बहुत famous, control environment सिर्फ control environment से कुछ नहीं होगा, सिर्फ control environment है और बाकी components बराबर काम नहीं कर रहे है, तो आपका internal control system बराबर चलने वाला नहीं है, वैसे ही सिर्फ बाकी components है, control environment नहीं है, तो वो भी बराबर चलने वाले नहीं है, दोनों का combination लगता है, you need control environment plus you need other components, जान देंगे, 40.10, identify and assess risk of material misstatement and response to risk, दो चीजे इसमें covered है, आप सुनी है, listen, identify करना risk is a different thing, सम्झाएता है, covert process में, risk assessment process मतलब collecting information, obtaining understanding, to find out the risk, वो जानकर इखटा करना है, क्या जानकर इखटा करना है वो भी पढ़ा हमने, now identifying risk मतलब सोचना, what can go wrong, assess करना मतलब at what level it can go wrong, जयान देंगे, यहां पर बाजू फिर answer लिखाया, risk को assess करते दो levels पे भी हमने पढ़ा था, अगर circumstances ऐसे कही पर भी गलती हो सकती तो कौन से risk है, financial statement level risk, आपको बता है exactly किस item के किस point में गलती हो सकती आड़ीजा, assertion level risk, ठीक है, software change हो गया कही पर भी गलती हो सकती आड़ीजा, financial statement level risk, देखो चार step से यह उसका answer है, there are four steps और यह उसका answer है, four steps आपको बताना पड़ेगा पहला, पहले इसमें लिखा हुआ है, जब हम लोग information collect करते है, risk assessment procedure में, then after collecting information at each point we should think, what things can go wrong, क्या चीजे गलत हो सकती है, identify throughout the risk assessment procedure, after collecting information क्या गलती हो सकती है, economic downfall है, data में inventory में गड़बड हो सकती है, regulator बहुत strict है, penalties का provision कम पड़, penalties बहुत लगेगी, उसका provision कम पड़ सकता है, पहला से पर identifying the risk, identify करने के बाद में यह सोचना, यह को हिन्नी में भी लिखा है वहाँ पर, हर information collect करने के बाद, risk के बारे में सोचते रहो, ऐसा लिखा है, फिर उसके बाद में second is, यह सोचना, what assertions can go wrong, कौनसे assertion में गलतिया हो सकती है, which assertions can go wrong, जैसे यह लोग बोले, आखरी में supplier से सारे bill नहीं मंगवाते है, मतलब cut-off में गलतिया हो सकती है, आखरी में अगर यह bill नहीं मंगवाते, तो cut-off में गलतिया हो सकती है, तो कौनसे assertions में गलतिया हो सकती है, वो identify करो, उसके लिए relevant controls है, जो control risk को compensate करते हैं, उसको क्या बोलते है, relevant control, क्या बोलते हैं उसको relevant control, बोले सर हम बिल तो नहीं मंगाते हैं आखरी में, लेकिन हम लोग पूरे ledger को reconcile करते हैं बोले, अरे बहुत बढ़िया, reconciliation का जो procedure है, वो cut-off में help करेगा, reconciliation करने से cut-off बराबर है कि नहीं पता चल सकता है, समझ रहे के साब, ना लिसन, second सोचो कौनसे assertion में गलतिया हो सकती है, और उसके लिए कोई relevant control है क्या, आगे काम आता है वो, तीसरा, क्या पर्वेसिवली, क्या ये गलती बहुत सारे financial items में हो सकती है, बहुत सारे assertions में हो सकती है, अगर ऐसा है तो वो क्या बन सकता है, financial statement level risk, एक खाद दो assertion है तो, assertion level risk, पुरे financial statement में पहला है तो, financial statement level risk, फिर ये भी सोचो, likelihood, क्या chances है, probability of happening कितनी है, probability of happening कितनी है, और magnitude कितना है, probability of happening ज्यादा है और magnitude ज्यादा है, it will become significant risk, यार 80% chance है गलती होने के, और amount wise भी बहुत बढ़ा है, एक कोड़ी गलती हो सकती है, it will become significant risk, बहुत समझने है सब, बहुत आसान है, बहुत simple सा है, quickly, चार step से वापे, information collect करने के बाद, सोचो, what can go wrong, identify where things can go wrong, फिर सोचो, which assertions can get affected, उसके controls कौन से, फिर सोचो, whether many assertions can get affected, बहुत सारे assertion के असर पड़ सकता है क्या, it will become which risk, financial statement level risk, और आखरी में सोचो, likelihood and magnitude, अगर दोनों ज्यादा होए तो, that will become significant risk, now listen, risk is classified in two levels, financial statement level and assertion level, ऐसी situation से जब मुझे ऐसा लग रहा है, कही पर भी गल्ती हो सकती है, that is financial statement level, और मुझे वता है, particular जगा पर भी, that is a assertion level, अब दोनों में से कोई भी significant risk बन सकता है, दोनों में से कोई भी जहां पर probability जादा है, और amount जादा है, it will become significant risk, financial statement level कोई risk है, वो भी significant risk बन सकता है, assertion level risk है, वो भी significant risk बन सकता है, now listen, क्या, नहीं, वो ही में बतारू, मैं सोचा हूँ, यहां पर पढ़ा हूँ, कि आगे उसमें पढ़ा हूँ, वो मैं सोचाता हूँ, ठीक है, listen, वो response की बात कर रहे, किसकी बात कर रहे साब, response की, द्यान नहीं, यही पर हम डिसकस कर रहे हैं, मैंने बताया भी था, अगर financial statement level risk है, कौनसी risk है, financial statement level, now we don't know exactly कहां पर गल्ती हो सकती है, तो आपके यही option बचता है, अपनी team को, strong बनाओ, ज्यादा लोग को include करो, expert को include करो, seniors को include करो, उसका alertness level बढ़ा दो, surprise checking बढ़ा दो, यही आप कर सकते हो, मैं parallel example देता हूँ, 26th of Jan, 26 January and 15th of August, इंडिया के लिए सबसे important days है, और जो हमारे दुश्मन हों चाहेंगे कि, इसी दिन इंडिया को hit करना और उनको नीचा दिखाना कि, तुम तुम्हारे most important days को भी protect नहीं कर सकते हो, ठीक है, तुमारी value क्या है, तो पूरा इंडिया highlight पे रहता है, पूरा इंडिया highlight पे रहता है, कही पर भी चीजे गलत हो सकती है, anywhere things can go wrong, that is a financial statement level risk, हमको नहीं पता exactly कहा पे, तुम पूरे जगह आप strong team को खड़ा रखो, और अच्छे से चलो, वही आप कर सकते हो, आपके आत्में वही है, लेकिन जब बर्फ पिगलती है, जमुएन काश्मिजवा हमको पता ही कि, infiltration और बढ़ जाएगा यापर, infiltration और बढ़ जाएगा, तो we know exactly things can go wrong, that is a assertion level risk, now listen, यह भी हम लोग ने पड़ा की, आपने देखना चाहिए, likelihood क्या है और magnitude क्या है, likelihood और magnitude क्या है, क्यूंकि अगर जादा है तो कौनसी इस बन जाएगा सब, significant risk वह बन जाएगा, एक बहुत खास चीज है, अब वह response में है, अगर assertion level risk क्या है, assertion level risk, तो उसको लगाते further audit procedure, क्या लगाते, further audit procedure, उसमें दो चीजे होती है, पहले होता है test of controls, उसके बहुता substantive procedure, वही बोल रहे, controls देखिये पहले, और उसके बाद में आप क्या लगा है, substantive procedures, test of controls, controls पर ध्यान देनी की बात कर रहे, और उसके बाद में आप लगाएंगे क्या substantive procedures, और एक simple सी बात दिये, जितनी risk बढ़ती जाएगी उतना आपका evidence ज्यादा स्यादा क्या होना चीए, पर्सुएसिव, more and more, पर्सुएसिव, कच्छा पक्का जो evidence उसके बोलते हैं, पर्सुएसिव, एकदम पक्का उसके बोलते हैं, conclusive, लेकिन बार बार लिखा है, conclusive evidence हर जगा मिले, possible नहीं है, bill देखा, purchase हुआ होगा, that is a persuasive evidence, that is a persuasive evidence, लेकिन actual हमने आते हो देखा था रिजा, conclusive evidence, लेकिन उसमें भी, हमने purchase report देखी internal, evidence है persuasive, bill देखा, it is more persuasive, उसमें ज़्यादा भरोस होता है, समझे मैं क्या बोल रहा हूँ, evidence में भी persuasiveness बढ़ता जाता है, पर persuasiveness बढ़ता है ना मतलब, वो ज्यादा powerful evidence है, ज्यादा persuasiveness है उसमें, ज्यादा assurance है उसमें, ज्यादा reliable है वो evidence आशाम बोल सकते हैं, do you agree with me, yes, no, let's freeze, question ये था, आप ये बताईये, how to identify the risk, how to identify and assess risk, वो discuss क्या उसके बाद response क्या होना चाहिए, financial statement के लिए, overall response, assertion level के लिए, further audit procedure, उसमें पहले test of control, substantive procedure, जैसे से risk बढ़त जाएंगी, वैसे से reliability of evidence बढ़ना चाहिए, उसका persuasiveness बढ़ता चला जाना चाहिए, 40.12 क्या है, अब सुनिए, this is not as per essay 315, ये as per chapter है, what are internal control structure, अब ऐसा word अगर आता है, internal control structure, उसके components बताईए, उसके components बताईए, तर ऐसा हम तो अभी पढ़के आए components, ये अब institute की विलत बात है, internal control system के components 315 में दिये 5 components है, अब ये बोलते है, internal control structure के component, दोनों में कोई खास difference है के word में, एक लेकिन essay 315 के साब से answer है, internal control system के component, और internal control structure क्या है, ये अगर ऐसा word आता है, सर मतलब क्या करना पड़ेगा, लोड मतलो हो ये याद रखना पड़ेगा वोज, नहीं, unfortunate part है, बत क्या करेंगे, लेकिन आपको अपको अप्लिस पता तो ना ची ऐसा होता है, internal control structure, what is the word used, internal control structure, तो हमारे जो पहले पुरी कहानी वानी, case-wise दिया है, आखरी में मुद्य की बाएता है, what the components of internal control structure, अच्छा तो सर, कौन से word से फरक पड़ जा रहा है, system or structure, internal control system मतलब किसके साब से answer देना है, 315, structure मतलब ये chapter के साब से, समझ रहें के साब, अगर system word है तो, 315, और ऐसे कम चीज़ है, बच्चे जबरदस्ती का टेंशन तो, और ऐसे आप इत्तो आज रखना पड़ेंगे, आरे बहुत कम चीज़ है, जित्ता पाजला उसमें खुश लाओ न, कि बही में को ये पता चल गया है, तो चैप्टर की सबसे आंसर दिना पड़ेगा, internal control structure, ध्यान देंगे, तो उसमें समझाते, internal control structure में, सबसे पहला वापस important, what is control environment, ठीक है बुलें, internal control structure में, सबसे important, what is control environment, लोग कितने serious है, कितना दा important जेते किसको, internal control systems को, फिर, control procedures, कोई भी transaction को करने का, internal control procedure, इसका मतब भी होता है, control activity, segregation of duty होना, approvals होना, records रखना, daily reports बनना, उसका supervision होना, that is control procedure, बोले structure में, सबसे आदे important पहले क्या होगा सब, control environment, सबसे important गवा सब control environment, उसके बाद में, control procedure, और control procedures, और तीसरा, अब वो कहते है, transactions कैसे हो रहे है, transactions कैसे हो रहे है, अरे मैं जो बल रहा उस पर ध्यान दू, don't be like kids, कुछ भी दिखा स्कीन पर नहीं रहे है, वहां देख रहे है, जो मुद्दे की बाट चल रही है, वह छोड़ बले, वह दो तु बोलता ही रहता बोले, दिन बर बोलेंगा, और तीसरा यह खत्म कर रहे है, और तीसरा है, accounting system उसके अंदर आता है, आप segregation of duty लगा रहे है, approvals लगा रहे है, ठीक है यह सारी चीज़ है क्या हुई साब, procedures, अब आप क्या proper voucher बन रहे है, उसकी primary books में entry कर रहे है, उसकी बराबर posting कर रहे है, accounts को बराबर balance कर रहे है, that is accounting system, तो chapter के साब से 3 component होता है, एक होता है environment, एक होता है control procedure, उसके अंदर होता है accounting system, ठूए है और है और लिसने, फरा लहाँ आका है इEO कर दो, गाल दूए, बाहतोक्तर शेपना इित रेरी, दिएन देंगे, लिसन, पहले लिखाय कि ये components क्या है, पहले लिखाय कि components क्या है, और components के बाद, कॉंपोनेंट के बाद में फिर ज्यान देंगे फिर एक-एक कर के बाद देखो आप पर वन आपको कैसे दुखेंगे वन को अपने फोन के वाइफा एफा बंद रखो और ये ज्यान देगे ना लिसेन अब इंटर्न कंट्रोल कॉंपोनें उसको समझना चीए वहां पर पॉइंट नमबर वन ऐसे 315 में लिखा हुए आ लिखा है 315 उनका कहना है बिजनेस को समझ नहीं है साथ में इंटर्न कंट्रोल सिस्टेम्स और उसके कॉंपोनेंस को समझना है तरह पॉइंट में समझाते है वहडिज आप्लीकिवन इंसर पनर इसको गाइड करता है फिर समझाते है से कंट इसमें इस मैं इस अपने बिजनेस को समझना उसके लिए इंटर्नर त्रीम के उसको सोचना उसको डेवलाब करना उसको इंप्लिमेंट करना यह तीनों स्टेटमेंट को बनाता कौन है इंटरनल कंट्रोल सिस्टेम्स की मदद से बनते हैं इसलिए अगर फाइनशल स्टेटमेंट पर शोरंस चाहिए उस पर उपियन देना है तो उसके लिए जरूरी है यह पताच करना की सिस्टेम्स कितने भरोसे मंद होंगे जितने आदा सुगा की इंट आपके फानैशल शूस अच्छे है अच्छे है रूब इस पॉइंट एसन सदेटमेंग तो समझा रहेए इस लिए इसलिए वो समझा रहे आपको इंटरनल कंट्रोल एज ओडिटर आपको इंटरनल कंट्रोल सिस्टेम्स को अच्छे से समझना ज़रुरी है आर दे प्रोपरली दिजाइन आर दे आपरेटिंग एफेक्टिवली कि उससे आपको मदद मिलती है इसलिए और एक एंसर में आने वाला है आगे इसलिए समझ लो अभी सिस्टेम के अगर इंटरनल कंट्रोल सिस्टेम है तो किते कॉंपट ऐसे किसा आप से पाच स्ट्रक्चर है तो तीन और उसके नीचे एक्दम सिंपल बात लिखिए सिस्टेम को समझना चाहिए कौन से ऐसे सिस्टेम पे अगर भरोसा आएगा तो अल्टीमेटली किस पर भरोसा आएगा फानाइंशल स्टेटमेंट्स पे बुले वह आपने पढ़ना चाहिए ठीक है नौ यह नहीं और कुश्चन में बहुत ही वह याद बात ही लिखिए पहले दे हॉस्पिटल और बीच साल और तीन साल का टर्नौर और फार्मसी और लबराटरी और फलाना और बिकाना फिर आखरी में इन दिस कॉंटेक्स एगदम ही बदल देते है अभी तक के जो कोई मतलब भी नहीं उसका है management wants to understand the concept of component of internal control structure in detail अब वो direct पुछते थे comment अभी बार ऐसा नहीं किया management wants to understand इसले you should explain अब सुनों ये 40.20 और ये question पड़ो न अरे पुरा paragraph ही छाप दिया question तो है नहीं पुरा paragraph छाप दिया और आखरी में sentence क्या है explain with the help of relevant essay अच्छा आदमियों पड़ता पुरा sentence लिखा क्या है और क्यों लिखा है और फिर बोलते अच्छा नहीं मेडम ये तो कैसे बनते हम लो जब मैं पास हुआ 2007 तब तो अन्हाँ अच्छा नोड़िटिंगी नीथे तभी लत दभी ये है सीक्रेट तुसेट अफिर ये सीक्रेटु सटसेजित अप्रवड इस्सर इक है ये ये तिक है ये अगर आप लोग बाव कोगे और में उस भावनाव में बहना नहीं चाहता है, नहीं चाहता है, फिक है, ना लिसेन, पॉलिसी एंड प्रोसीजर्स, तुनेंगे, वापे लिखो, फिर्स पार्ट रॉम 40.12, जो भी पढ़के आए न हम लोग, 40.12 वही बात है, कि स्टांडर्स क समझना चाहिए, इंटरन कंडो समझना चाहिए, 315 में लिखा हुआ है, मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है, हमको भी समझना ज़रूरी है, क्योंकि अगर फाइनल चीज़ पे अगर हमको चाहिए, अश्वरंस, तो बना कैसे सिस्टिम पे भरोसा चाहिए, जैसे आप बोल रह अब यह जो लाइन है, यहां से वो लोग second part definition of ICS है, क्या सब, definition of ICS, definition of internal control system, so in short, घूम फिर कर वो internal control system क्या होता है, हमने समझना चाहिए, बनाना management की जिम्मेदारी है, क्यों करना चाहिए, वो बता रहे है उसमें, अब सुनों, definition भी बच्चों को, अच्छा, यह जो definition खाश आज बात क्या बता है, this is definition of internal control system, this is only objective of internal control system, this is only purpose of internal control system, और सिर्फ चार बाती होती होती है, अच्छे सुन लेना भी, और एक सीक्वेंस में, सुनो, as per 315, internal control systems means those systems and procedures developed by TCWG and management to ensure four things, किसी भी company के लिए सबसे important होते है उसके assets, सबसे important क्या है उसके assets, तो उसको protect करने के लिए जो बनाया है, for safeguarding assets आपने जो system बनाया है, वो हमार लेका internal control system, तिर उसको assets को use करके transactions और operations होते है, whether those operations are efficient and effective, उसके लिए जो आपने system बनाया है, वो हमार लेका internal control system, सबसे important चीज़ है, तो उसके लिए आपने जो लोग को appoint किया, जो software लिया, that is our internal control system, और आकरी में, यह जितनी भी transactions हो रहे है, इसकी reliable accounting होनी चाहिए, reliable financial reporting होनी चाहिए, उसके लिए आपने क्या बनाया, that is internal control system, quickly, 315 के इसाब से, दोश चार्ज विद governance management ने, जो systems और प्रोसि बनाई है, चार चीज़ों के लिए, सबसे important, asset, safeguarding हो, उसको use करके, operation, कैसे रहे है, efficient and effective, फिर operation करते है, किसका compliance, law का compliance, और फिर उसकी accounting or financial reporting, इसके लिए आपने जो बनाई है चीज़ है, उसको हम बोलते, internal control system, यही होता है, objective of internal control system, यही होता है, purpose of internal control system, यही होता है, purpose of internal control system, as per ऐसे 315, अगर आपको एक question, अगर आपको ऐसा बड़ा सा question दिखा, policies और procedure ऐसी बहुत सारी बाते लिखनी है, तो अब सुनिए, इससे आपने यह भी समझना है, आपको यह भी सीखना है, ऐसे paragraph होते बड़े बड़े, तो उसको process कैसे करना, कि भाई पहले paragraph क्या बोलना आता ह और फिर मैं उसको एक sequence में, अगर question आएगा तो मैं समझाऊँगा, what do you mean by internal control system, ऐस पर ऐसे 315, फिर मैं बताऊँगा कि भाई, ठीक है, इसको बनाना किसकी जिम्दारी है, management की, 315 के साब से हमने इसको समझना चाहिए, क्यों समझू, क्योंकि मुझे assurance से financial statement पे और assurance तभी है, now, ज्यान देंगे, 300 हो गया, 315, 320, listen, सब को आता है, benchmarking, maturity को निकालने के और तरीका हो, तो सो को बहुते है, benchmarking, एक base चिले करो, उस पर क्या अपलाए करो, percentage, क्या अपलाए करो, percentage, आपको क्या मिल जाएगा, materiality, now listen, वहाँ पे benchmark, जो बेस होता है, इसे सबसे best तरीका है, profit का 5%, profit का 5%, या फिर total asset का 1%, या फिर turnover का half percent, ये है maturity को निकालने का तरीका, वहाँ question ये पूछा है, practical life में जब audit करने जाओगे, और आपको benchmark select करना होगा, base select करना होगा, तो select करते वक्त आपने कौन से बातों को ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है, paste turn करेंगे, question की IP, सही पर दिखा हुआ है, बुले, सबसे best benchmark, mobile industry में कौन अच, आपल, तो वहाँ से उसका shortcut है, आपल लग, A stand for, select करते का आपने ध्यान देना चाहिए, attention of the users, क्या बोला साहब, attention of the users, सुनिये, अगर business house है, अगर business house है, if we have a business house, उनका पूरा focus किस पर होगा, profit पे, तो benchmark में किसको लेंगे, profit को, अगर government है, तो उनका focus है, कितना ही ज्यादा services दे रहे हो तुम society को, उनका focus किस पर होगा, turn or पे, उसको base बना लो, अगर charitable organization है, ना profit में interest है, ना turn or में, ठीक है, किसको base बना ही सब, ना profit में interest है, ना turn or में, ठीक है, आप total assets को base बना ही, जिसको आप manage कर रहे हो, quickly, benchmark क्या होगा, ठीक है, वो हमको उसके factors देखने है, उसके लिए उसके factors देखने है, shortcut क्या है, apple, apple, a for attention of the user, अलग-अलग entities में लोग का ध्यान, अलग-अलग चीज़ों पे है, उसके साब से benchmark को select किया जाएगा, then else and for life cycle, जो start-ups है, start-ups को profit से कोई मतलब नहीं है, उनको सिर्फ अपना turnover बनाना है, तो initial life stages में है, आप किस पर ध्यान दो, turn-over पर, उसको base बनाऊ, अब reliance, ठीक है, 40 साल की उपर होगल है, profit अब नहीं तो कब, तो उनके लिए profit important है, तो उसके लिए base में किसको लेके हो, ownership, ownership किसका पैसा लगा है, अगर बहुत बड़े-बड़े shareholder है, तो उनके हाथ में पूरे profits होते है, उनके हाथ में पूरे profits होते है, उसको base बनाऊ, Scattered Shareholding है, Scattered Shareholders के हात में सिर्फ डिविडेंट मिलता है, क्या मिलता है? Dividend, तो profit available for dividend, उसको आप देख देखिए, Owners क्या है, Owners की सोच क्या है, उस पे depend करता है कि base में क्या होना चाहिए. Now, we stand for volatility, we stand for volatility, जो भी base select करो, it should not be very volatile, क्या होगा, अगर base बहुत ज्यादा कम ज्यादा होगा, तो maturity level भी बहुत ज्यादा कम ज्यादा होगी, पिछले साल कुछ चीज है, material हुआ कर दी, इस साल material नहीं है, इस से team भी confuse होगी, accounts team भी confuse होगी, इसलिए, it should not be very volatile, और आखरी में, E stand for, it should be one of the element of financial statement, ज्यासे भी मैंने बोला, profit is a element of financial statement, ठीक है, turnover is a element, total asset is a element, net asset is a element, ये सारे elements, लेट स्पीज गाईज, अगर हमको benchmark सिले करना है, तो कौन सा, apple love, A for attention of the user, L for life cycle of the organization, O stand for ownership, ownership preferences, कितने है, V stand for volatility, और आखरी में, E stand for element of financial statement, 47 प्याव कॉंसेट नम्बर, पेज नम्बर 53, या फिर ये test of controls, इसको बोल सकते हैं, इसको आप compliance procedures बोलो, compliance procedures बोलो या इसी को आप बोलो test of controls, ज्यान देंगे, प्रेले definition, audit में जब हम जाकर देखतर है, चेक करते हैं, कि whether internal control systems are able to prevent, detect or correct material misstatements, are they operating effectively, उसको बोलते टेस्ट आप control गलती नहीं होनी चीए, पर्चेस में अप्रूर लगा दो गलत पर्चेस नहीं होगा, preventive controls, कौंसा control साहब, preventive controls, goods उतरने के बाद में अच्छे से जी आरन मनाव, quality check करो, that is detective controls, yes, no, फिर हर मैने के end में आप stock on करो, और जो भी difference होगा उसको ठीक करो, that is a corrective control, बहुत आसान, test of controls मत्तब यह चेक करना की, controls prevent, detect और correct कर पा रहे किया, गलती हो को, और are they operating effectively, अब सुनो क्या लिखते थेरी में, कौन से controls चेक करना चाहिए, सारे controls चेक नहीं करने चाहिए, we are not supposed to check all the controls, we are not internal auditors, we are not internal auditors, सारे controls हम चेक नहीं कर सके, सारे controls चेक करने हम लोग लग गए, तो हम हमारा काम नहीं कर पाएंगे, it's the use thing which you call the controls, तो बोले क्या करना हो, समझा रहे, सारे controls चेक करने की जरूरत नहीं है, दो control चेक करने पाथे, number one, जब आप 315 में risk assessment कर रहे थे, जब आप risk assessment कर रहे थे, risk assessment करते वक्त, तब आपने वहाँ पे identify किया था, कि इस risk को compensate करने के लिए relevant controls कौन से थे, कि हाँ यह मेरे risky items है, और यह control मुझे अच्छा लग रहा है, यह इस गलती को रोग देगा, मुझे लग रहा था कि retail में stock में risk है, कहां risk है, stock में, लेकिन मुझे पता तला कि वह हर हफते stock count करवाते है, यह control गलती को रोग देगा, तो वह weekly stock counting बराबर होती है, कि मैं वह चेक करूँँगा, quickly सारे control check करने की ज़रूराद नहीं है, वह control check करो जो आप risk assessment करते हैं आपने इसको identify किया था as a relevant control जो गलतियों को रोग पाएगा पहला, is this point clear, दूसरा, दूसरा, देखो यह इसमें पहला one और यह two, बोले आजकल automation भयंकर हो गया, इतना भयंकर automation है कि कुछ-कुछ जगा तो हम पूरे system के भरो से चल रहे, stock market, तब stock market है, stock market हम पूरा का पूरा किस के भरो से चल रहे, system के भरो से चल रहे, completely, everything is automated, पूरे सौदे जो है जो मैचिंग है, automated चल रहे आपका, banking, completely system के भरो से चल रहे, क्या बोलते बता हुआ है, banks, complete system के भरो से हम लग चल रहे, listen, what they are saying, ऐसे कुछ area होते है, जो पूरे system के भरो से, उसको बोलते है, there are areas where, substantive procedures alone, cannot give sufficient appropriate evidence, test of control करना ही पड़ेगा, control देखने ही पड़ेगा, controls कितने अच्छे चल रहे है, तभी मैं इस area में checking कर पाऊगा, बिना test of control के आगे ही नहीं बढ़ सकता, ऐसे areas तो क्या बोलते है, areas where, areas where substantive procedures alone, cannot provide sufficient and appropriate evidence, वहाँ तो test of control करना पड़ेगा, सुनो, पहली की सोच के थी मैं आपको बता रहो, पुराने जमानी की सोच ये थी कि test of control, exit intermediary step है, क्या है, intermediary step, इससे आगे के step पे फरक पड़ता है, कि substantive कम कि substantive जादब, step निकाल भी दो न बोले है, फरक नहीं पड़ता है, directly तुम किस पे जाओ, substantive पे जादा perform कर लो, जादा perform कर लो, that's it, लेकिन अब बोल रहा है, नया जमानी में ऐसे कुछ area है, जहाँ पे test of control को ignore नहीं कर सकते, जहाँ पे substantive procedure सिर्फ अकेले, they cannot give sufficient and appropriate evidence, आज अगर मैं bank में जाके बुलूँगा, मैं को system check नहीं करना, हम ऐसी vouching verification ज्यादा कर लेता हो, उससे बात बनने वाली नहीं है, ते को system check करना ही पड़ेगा, let's please, पहले definition बताते हैं, पहले क्या बताते हैं, definition, फिर समझाते हैं, which control should be tested, किते controls दो, पहला, वो controls जो हमने mark किया था, as a relevant control, जब हम क्या कर रहे थे, risk assessment, कौन से ऐसे में, 315 में, और दूसरा, ऐसे areas जहां पे, substantive procedures, alone, cannot provide sufficient and appropriate evidence, फिर, nature of checking, nature of checking, सब लोग बताते हैं, nature of checking क्या होती है sir, तो आपे check करना बढ़ेगा, by whom and by what means, कौन लगा रहा है, कैसे लगा रहा है, by whom and by what means, is it automated control, is it a manual control, by whom and by what means, अरे वो software न, purchase price को automatically agreement से, और पिछले 3 मेने के average से match करता है, और अगर difference निकला 10% की उपर, तो वो बोलता है की CFO approval required, अच्छा, software खुच चीजों को match करता है, और अगर difference निकला तो transaction को रोग देता है, it is a automated control, and by what means, comparison करके वो चीजों के decision लेता है, senior manager का approval चाहिए, if purchase amount goes beyond 50 lakhs, beyond 50 lakhs अगर जाता है senior manager का signature चाहिए, by whom by individual, by what means signature, nature of checking में समझो, by whom and by what means, by whom and by what means, वो summary दिये, detail नहीं पड़ा तो चलेगा, by whom and by what means, दूसरा समझो, test करो, consistency, किसी भी department का purchase हो, किसी भी आत्मी से purchase कर रहे हो, related party हो या ना हो, किसी भी महने में हो, consistently it should be applied to each and every, it should be consistently applied to each and every purchase, each and every purchase को लगना चाहिए, is this point clear, फिर क्या साल भर इसको बराबर apply कर रहे है, एक तो सभी transaction को लगना चाहिए, और सभी महनों में भी लगना चाहिए, it should be operating effectively throughout the year, throughout the period it should be operating effectively, वो check करना है, बास समझ रहे है किसाब, हम यह क्या discuss कर रहे है, nature of checking, nature of checking, पहले by whom, क्या check करेंगे, by whom and by what means, कौन लगा रहा है और कैसे इस control को लगा रहा है, and then is it applied consistently to all the transaction, is it operating effectively throughout the period, and now listen, कभी-कभी आपका main control dependent होता है, किसी और control पे, for example, अगर आप बहुत software oriented चल रहे हो, तो आपका IT department बहुत important हुआ, IT department पे आप dependent हो, अगर आप बहुत human being specific है, तो उनकी training और recruitment कैसा रहा हो देखना पड़ेगा, machines है तो उसका maintenance and repairs कैसा रहा हो देखना पड़ेगा, तो आपको कभी-कभी indirect controls भी चेक करने पड़ेगे, समझ रहे का भाई, अगर कभी-कभी आपके main control dependent होते है, दूसरे चीज़ हो पे, that is called indirect control, तो nature of checking में, ठीक है, पहले कौन से controls चेक करना, उसमें क्या चेक करना, that is nature of checking, और आखरी में फिर, कैसे चेक करना, how, how to check, nature, में what to check था, क्या चेक करना, और यहां पे which controls था, कौन से control चेक करना, standard की theory है, बहुत systematic, पहले definition है, फिर कौन से control चेक करना, nature मतलब, क्या चेक करना, what to check, फिर क्या है आपका, how to check, यह तो बहुत ही आसान, बच्पन से पढ़ रहा हम, ठीक है, सबसे आसान inquiry, आप सबसे आसान क्या है सब, inquiry, पूछताच करो, अगर आपके 10 के 10 employee, सबसे एक ही सवाल के, सब एक जैसा जवाब देते मतलब, सच बोल रहा है, inquiry करो, क्या system है, कैसा system है, कैसे operate करता, बराबर operate कर रहा की नहीं कर रहा है, सारे सवाल पूछो, inquiry, थोड़ी और महत करनी है क्या, observation, जाके देखो की लोग काम कैसे कर रहा है, see how people are working, that is called observation, और महत करनी है तो, inspection, documentary evidence आप देखो, नौ लिसन, इनका कहना है, सिफ inquiry अच्छी बात नहीं है, सिफ पूश्टाश करना, that is not good thing, ठीक है, अच्छा, चुको, सबसे सबसे आसान, inquiry, उससे थोड़ा बैतर, observation, उससे बैतर, inspection, उससे और बैतर, re-performance, खुद कंट्रोल परफॉर्म करके देखो, बराबर चल रहा कि नहीं चल रहा, खुद इंट्री पास करके देखो, बराबर अकाउंट्स में, debit period हो रहे कि नहीं हो रहे, बास समझ रहे क्या, फिर वो बलते सिफ inquiry अच्छी बात, नहीं है, तो, combination उस करना चीए, inquiry plus inspection, inquiry plus re-performance, यह ज्यादा आच्छा, ठीक है, inquiry plus, inquiry plus observation इतना अच्छा नहीं, observation के अच्छा नहीं, observation के अच्छा नहीं, observation के अच्छा नहीं, क्या, बराबर, inquiry के साथ, मुझे लगा, कोन आपको परिश्यान कर रहा, अच्छा नहीं, इस अच्छा, उस जित्यक्ट, दो, on the combination of observation में क्या problem है, है, it gives you momentary evidence and the point is the fact that you are being observed changes the behavior of the person. आपके सामने एक behavior है आपके पीछे कुछ और behavior है, auditors are most respected on the face and most abused at the back, तो वो शामजारहे, इसले inquiry plus observation in सबसे अच्छा है, inquiry plus inspection and re-performance, okay, 330 में पहले पड़ा test of control, क्या पड़ा साब, test of control, पहले सम्झाना definition, when which controls, then nature of checking, what to check, then how to check, अब ये सुने धाइन देंगे, test of control, interim visit, ये underline कर लो हुए, पहले, nature of audit procedures, मतलब inquiry, observation, inspection, re-performance, इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर रहे, discussion कर रहे, आप मुझे बताएंगे, internal controls हर दिन बदलते हैं क्या, हर महने बदलते, एक बार बनते तो कुछ साल वैसे ही चलते है, जनरल, थोटे मोड़ी changes बीच में होते है, controls बहुत drastically हर बाहर साल बदलते नहीं, तो क्या पिछले साल मैंने internal controls का flow chart बनाया था, उसके मैंने सबू धिकर्टा किये थे, क्या मैं उसको इस साल यूज कर सकता हूँ, yes, तो क्या लिखा है standards में, standard में ऐसा लिखा हुआ है, आप आपके test of controls को ऐसा plan करो, कि सभी controls को एक साथ check करने की जरूरत ना पड़े, हर साल आप थोड़े-थोड़े controls चेक करो, और control testing के बीच में दो साल का gap रह सकता है, इसी को और एक तरीकी से बोलते है, once in three years, जो आपको control testing करने हैं वो आप कर सकते है, once in three years, official लिखा हुआ है 315 में, 330 में सब्सक्राइब, listen, पहले थोड़ा सा ग्यान बाटते, inquiry, observation, inspection, re-performance, nature of procedures का, फिर ग्यान बाटते है, पिछले साल का सबूत प्यार आपने लेना ही चाहिए, खुद ऐस्टाने डलाव करता है, बिलकुल लो, लेकिन कहानी कुछ और चीज़ किया, अब है interim visit, पर interim visit क्या होता है, जब हम लोग साल खतम होने के पहले ही जाकर checking कर लेते हैं, ठीक है, उसको बलते है interim visit, बड़े-बड़े clients पर आपने देखा होगा December ending तक ही पूरी checking कर लेते हैं, ठीक है, December ending तक बहुत सारी चीज़े चाके चेक कर लेते हैं, बोले December तक पूरी checking खतम कर दो एक बार की, December तक सारे test of control कर दा लो, December तक सारे substantive procedure कर दा लो, Are you getting this point? उसको बलते है interim checking, तो वो बड़ अब समझा रहे, अब आ रहे मुद्दे पे, question इस पे, क्या test of control में मैं ऐसा कर सकता हूँ क्या मैं कि मैं interim checking की मदद लू, बिल्कुल बोले करना ही चाहिए, December तक आप चीज़ों को एक बार चेक कर लो, और उसके बाद में फिर आप तय करो, Jan, Feb, March में आपको further audit procedure, further audit evidence कितना लेना पड़ेगा, 330 में allowed है, पहले interim checking करके सबूत लेलो और फिर आगे थोड़ी कम checking करो, ठीक है, और उसके basis पे open up दे सकते हो, तो interim checking is allowed, ठीक है, लेकिन बोले interim checking के बाद बच्चेवे समय के लिए आपको क्या लेना पड़ेगा further audit evidence, क्याना पड़ेगा साहब further audit evidence, कौन से अब यह answer है, कौन से factors पर depend करता है, कि further audit evidence कम होना चीए, कि जादा होना चीए, आपे shortcut है, इस यह depend करता है, आपके links कितने अच्छे है, senior के साथ, audit senior के साथ, ठीक है, L stand for length of remaining time period, बहुत आसान, अगर बच्चावा समय 3 मेने, 4 मेने, 6 मेने, 8 मेने, अगर ऐसा है, जितना लंबा समय होगा बच्चावा, उत्ती महनत जादा, उतना further audit evidence हम जादा लेंगे, Then, I stand for interim tests, interim test जो आपने perform किये, उसके कैसे results मिले, अगर बहुत बुरे results थे, system बहुत बेकार लग रहा था, इतने आसानी से भरोसा नहीं कर सकते, तो वापस भरोसा करने के पहले further audit evidence जादा लगेगा, Then, N stand for nature and amount of transaction, बहुत ही बड़ा transaction है, बहुत जादा risk है, बहुत जादा risk है, माना interim checking की होगी, और क्या ले लो, further audit evidence, length of time पर जादा है तो, और क्या ले लो, further audit evidence, ठीक है, interim test में low confidence मिल रहा था, इसलिए और क्या ले लो, further audit evidence, nature of transaction event बहुत बड़ा है, मत्रियल है, और क्या ले लो, further audit evidence, changes हो गए साब, Jan Fib, नाला इको ने software बदल दाला है, लोग ही बदल दाले है, प्रोड़क्त ही बदल दाले है, अरो भाई, जादा चेहिंग करने पड़ेगी, क्या ले लो साब, further audit evidence, C stand for control environment, control environment बहुत ही बुरा है, बहुत बेकार, ये लोगों पर भरोसा ही नहीं हो पा रहा है, और क्या लो साब, further audit evidence, evidence, C stand for, ठीक है, the nature timing extent of substantive procedure which auditor plans to carry out, तुमारी इच्छा क्या है, substantive procedure कम करने है की, जादा, बुले, मुझे substantive procedure जादा नहीं करनी, मतब तो एको test of control से जादा evidence चाहिए, इसे तो एक काम कर ले, क्या ले ले, further audit evidence, देखो, सभी points को एक, एक ही direction में बात करना, मैंने एक ही direction में बात की, सब को ऐसा बोला, जिसमें हमको जादा क्या लेना पड़े, further audit evidence, links, L for, length of time, जितना time जादा, evidence, जादा लो, length of time, जितना time जादा, evidence, जादा लो, nature of the transaction and event, उसकी materiality, कितनी risk है, risky है, बहुत material है, तो further audit, evidence, C stand for, control environment, changes बहुत जादा है, further audit, evidence, control environment, VK, further audit, evidence, then S stand for, substantive process, आप कम करना चाहते हो, then you obtain further audit, evidence, बात समझें सब, तो interim checking, तो number 18 के, RTP में फिर से question है, और last time, last time को ही निम्बर 08 के, RTP में दिख रहा है, फिर 10 साल बाद हो पापस, number 18 RTP में, यहाँ पर जो मैंने further audit, evidence, बोला, वो बच्चेवे period का था, Jan, Feb, March, it has nothing to do with substantive procedures, वो अलग है, test of control में अप्रोच है, समझ रहे कैं सब, test of control में अप्रोच है कि एक अप्रोच में लगा सकता हो काँ सा, interim checking का, are you getting this point, बच्चेश नहीं कि भाई? मतलब देखो, मेरी उपर लाइट जादा है, इस नहीं है, और अनकमफर्टबल यह, कर्यक् Ancient ん प्रक्तुमुति च्यु tavalla डियान डियान निया इभ इसकते यह नहीं अभी हम ब्रेक निया सकते क्योंकि अगर बीच में कभी ऐसा हुआ ऐसा हुआ कि अभी तो सब बैक अप आप सब है लेकिन बैक अपने तो फिर और अटमाटिक ब्रेक देना ही पड़े हैं जेम्स बॉन अच्छा अब मैं अच्छ वो सिगार की था देखो रड़ गया सब जो नहीं रटना चाहिए वो सब पुरे रड़ देखे अच्छाइए अब सही बता हो पॉलिटिक्स में आई आप वी कुछ भी बॉलते हैं शुकुद भी बाक्वास हो क्याँ पिदिक्न दिलने मैं असदिक कि नाम तो ली आई नहीं किसी के बारे में बोला इंडित यहाँ में को ठीके बाले बोल लाई नहीं कुछ पियूश्ट गोयल साब है बियान इंगे लिसन देखो बैक ग्राम लो हाँ तो कुछ जहर में सुनाना था चलो एक विजूल जहर सुनाते बुले ये तो और नेक्स्ट लेवल एक्स्ट लेवल ऐसा भी होता है बुले नाव तो बहुत सूखा पढ़ा रहता है पानी की बहुत कमी है और ऐसे इसमें जाडों को बहुत प्रॉब्लम हो रहा है सूख सकते हैं मर सकते हैं जाड तो उनको कैसे बचाए जाए जाए पानी तो नहीं तो नहीं प्रॉब्लम हो लेकिन अभी अभी नहीं अभी लिखूंगा वो ख्लामेक्स के पहले के पहले का प्रॉब्लम है तो आप उस पे आप ये लिख दो वाँ पे दन बच जाएंगे ला क्या वोल रहे है बढ़े लिखे लोग ऐसे कर रहे हैं तुखा पड़ रहा है अब मैं बता रहो खुद को अब संभाल लेना क्योंकि बहुत जोर से लग सकता है ठीक है अरे बहुत आसान है इन इस अ क्वार्टिक एक्वेशन क्वार्टिक एक्वेशन है और ठीक है इसके रूट्स इमेजनरी है रूट्स इमेजनरी हो जाएंगे पानी की जरूरती नहीं मैं यहां है ना फोड़ो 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 अगले प्रौशप्व के पहले रहा अचा पुछ लोग परने कहावई नहीं लगी की हुआ क्या ना बोले ये बकवा इसने जाड क्यों बनाया पहले है फिर जाड बाने बाद सूखा क्यों पड़ा सूखे के बाद equation क्यों लिखा और फिर उसके roots क्यों निकले है उसके लिए math थोड़ा सा लगता है कि quadratic equation के roots बनते हैं ठीक है रे engineering नहीं 10th का math से है सब परते हैं इंट्री 10 तो सबको करना पड़ता है लोड मतलू है इतना लोड क्यों ले रहे हैं तो अब बोल रहे हैं बच्चे पढ़ा दो यह सुनने के बाद फिर आदमी को लगता है यह तो बहुत बेटर है पढ़ाना ही ब्रेक लगता है क्या बात है ठीक है तो अगली बार से क्लास में वह हमको टैग्लाइन दरना पड़ेगा ठीक है जो मज़ा बच्चों को ब्रेक में आता है वह मज़ा हम क्लास में इसका मतलब क्या है क्लास करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए दियान देंगे लिए बच्ची वीडियों भी देख रहे है इन लिसन लेत अभी अमने टेСТ zoुफ क्या है उसके लिए एक अप्रोच अप्रोच है उसकी उपर depend करता है, अब यहाँ पर, relying यह भी हमने भी डिसकस किया, कि हम पिछले सालों के सबूतों पर भरोसा कर सकते हैं, यह बरोसा कर सकते हैं, इस तरीक इसे planning करो, सारे चेक ना करना पड़े, once in three years, gap दो साल का होना चीए, बिल्कुल allowed है, लेकिन इस साल फिर से, सिर्फ पिछले साल के भरोसे चलू, कि टेस्ट कर लू, वो कौनसे फैक्टर्स पर depend करता है, ठीक है, इसका निमानिक हमारे नूट्स में थुरा साल लग है, इसमें थुरा साल लग है, लेकिन यह बराद देखो अब, re-testing पिछले साल के सबूतो की फाइल मिल गlor, इस साल कंतुल की re-testing करना की नहीं करना, कौनसे फैक्टर्स पर depend करता है, ठीक है, देक pensar न is रख़ लिखा है, the re-testing should be done if there are three deficiencies in PM में पेन सेंबसीonal. 3 deficiency re testing करना की नित्रीद efficiency 3D संट फर deficiency in monitoring control deficiency in monitoring controls हमको ऐसा लगा company का कोई ध्यान नहीं है अपने internal control systems पे उसको वो study नहीं करते है analyze नहीं करते है उसको improve नहीं करते है तो company पे बिल्कुल भरोसा बिल्कुल बेकार कोई मॉनेटरिंग नहीं कर रहे हम को इथोड़ा सतर्क रहना चाहिए और हम कोई टेस्ट कर लेना चाहिए कि इस साल कंट्रोल बराबर चल रहा कि नहीं चल रहा है तो बोले टेस्टिंग कर दा लो बिल्कुल सीरियस नहीं इंट्रन रो कंट्रोल के प्रती ना मॉनिटरिंग करते हैं ना सीरियस है ना आटिट्यूड है ना इंपोर्टन्स देते ना उसके वेस्ट आक्शन लेते ठीक है बहुत ही बेकार एंवारमेंट है एक इस साल टेस्ट कर दा लो पिर ठीक है कंट्रे आइंवारमेंट वीक है वापस रिद्टेस्टिंग कर दा लो तो यरणल आटि कंट्रो जन्राल इंडाल आईटी और इनके हर पीची के नीचे पोस्टी के उसरविज पीसवाहाँ लिखााया एं क्या मतलब है यूजरनेम पासवर्स है तुमको अगर हर स्क्रीन पे लिखना ही था बोले जनराल आइटी कंट्रॉल बहुत बेकार है सब के यूजरनेम पासवर्स सबको पता है वाइट इस देर, कोई कुछी भी PC पर बैठता है, किसी भी PC पर बैठता है, आए दीन ये लोग pen drive pen drive खेलते रहते है, data इधर से उदर, कभी pen drive घर लेके आते हैं, बेकार general IT controls है, गढ़बढ हो सकती है, retesting कर दा लो, deficient, देखो दिमाग में दिखना है, पहले कौन सा है, monitoring, control, defic monitoring निकर रहे, फिर से test कर दा लो, deficient, control environment, फिर से test कर दा लो, deficient, general IT control, फिर से test कर दा लो, piece and work, personal changes, अजो लोग बदल गए साहब, जो लोग control apply करते हैं, वो लोग बदल गए, highly trained थे, experience थे, अब वो retire हो चुके है, नहीं लोग आ गए, फिर से test कर दा लो, M stand for, manual elements, manual elements, manual elements बहुत आता है, सुनो, अगर computer-based control करने, वो change नहीं होते है, लेकिन manual, लोग की सोच बहुत बदलती रहती है, एक आदमी 20 साल से इमानदार था, फिर से इसको धोगा मिला लाइफ में बहुत बदा, बोले, आप मैं भी दुसरों को धोगा दूँँगा, थे, अबनी मांध का दूँगा, आप मांध ऊक दूँगा, था फिर से लो पिसा को धाड़ीं, फिर से दुग्ड़ की तन वोग द लो, फिर से चरक दा तो पर सन्वा रो, से बदलते हुआ चेंजिथ, पिर से चरक दा लो, मैन्यूज जोग बदलती हुआ थापूनी पिसे जेक and this is the last question for 300 series, then test of control के बाद substantive procedures, listen, बहुत आसान, पहला क्या लिखा है, substantive procedures are mandatory for all material items, irrespective of risk assessment and irrespective of test of control, औरे कुछ भी risk assessment करो, कुछ भी risk मिले ना मिले, controls effective हो या ना हो, substantive procedure is mandatory for all material items, बोले क्यों, बोले risk assessment is full of judgment, तुमारे आद से कोई risk छूड़ गई तो, and controls में there are inherent limitations, controls फेल हो गई तो, इसलिए risk assessment कुछ भी हो, risk assessment कुछ भी हो, test of control कुछ भी हो, हर material item के लिए, हर material item के लिए, क्या करना दुरूरी है, substantive procedure दूरूरी है, हाँ, एक बात है बोले, controls अच्छ होंगे तो, checking कम करेंगे, controls बेकार होंगे तो, checking ज्यादा करेंगे, लेकिन इतना थाय है, for all material items, what is mandatory, for all material items, what is mandatory, substantive, सब जवाब देंगे, what is mandatory, substantive procedures, हाँ, लेकिन, extent of checking can reduce or increase, depending on effect of test of control, कैसे implement करते है, दो टाइप है, या तो only substantive analytical procedure, या तो only test of details, या दोनों का combination, भाई, इनके factory में 10 meters है, electricity के, क्या software है, क्या software है, उसमें सिफ हर मैने की reading दालनी पड़ती, अपने आप वो difference निकाल लेता है, मैने बर में कित्ते units consume है, अपने आप slaps के साब से किता bill आना चाहिए, with taxes निकाल लेता, अपने आप वो, आपके electricity board के साइट से linked है, जैसे वहाँ पर बिल अब लेड़ता है, चेक कर लेता, बिल कितना है, पांच परसंट की उपर difference ने चेक प्रिंट कर देता, इस शूपर सिस्टेम है, दिल खुश हो गया, इतना streamlined इनका internal control है, क्या वाउचिंग करू, बियुकूफिय है, बियुकूफिय वाउचिंग करना, everything is automated, देखा मैंने उसके सब कुछ, बराबर वो operate कर रहा था, एक काम कर बेटा, monthly graph बना, दो चीजो का, electricity consumption कितना कम जादा हो रहा, और production कितना कम जादा हो रहा, अगर एक साथ बढ़ रहा है और कम हो रहा है, तो इज गिवस अस्षरांस कि electricity का बिल सही आ रहा है, क्यूब जादा, बिल जादा, बिल जादा, बिल कम, बिल कम, शिर्फ अनलेटी का लगा और खतम कर, इन फैक्ट जो अधर एक्सपेंस होता है ना, चाय पानी खर्चे, उसके बिल माँगे ना, क्लाइन मारेंगा पकड़ जो, फिर्स राटीकल मांगता है, दो मोस्ट देंजर्स पसन अंद रहर्ट, चाय का बिल का है, किदर से है तू, ठीक है, तो वहाँ पे सिर्फ अनलिटिकल प्रोसीजर लगाने का, खतम करने का, सिर्फ आप अधर एक्सपेंस पिछले चार-पास साल के खर्चों का आप ग्राफ बना लो, या फिर औलिटियोर्गान प्रोसीजर या फिर उनली टी ओडि टेस्ट अप डीटेव लीगल एक्सपेंस में काहे का अनडिकल प्रोसीजर्, हाइली एराटिक, कोई उसका कही से रिलेक्षण नहीं है, आप एक काम करो, तिक बिल अग्रिमेंट देख करके खतम करो, या उस उसका combination, salary में दोनों ही उस करो, पहले आपको समझाना, it is mandatory for all material items, effect कम ज़्यादा हो सकता है, कैसे लगाएंगे, only SAP, only TOD या उसका combination, फिर थ्वासा ग्यान बाढते हो लोग, फिर थ्वासा ग्यान बाढते हो, what do you mean by analytical procedures, सुनो, analytical procedure की definition बात है वो, ऐसी बता है तो, analytical procedure एक तरीका ह financial data को check करने का, इसमें पहले हम सोचते है, कि इस financial data का inter relationship क्या है, दूसरे financial data या non financial data से, समझ रहेगा, हम पहले inter relationships को समझते है, उसको technically word use करते, plausible relationship, plausible मतलब क्या होता है, probable, plausible मतलब, probable, analytical procedure एक तरीका है, financial data को check करने का, इसमें हम लोग financial data का relationship समझते है, दूसरे financial और non financial data से, फिर ये समझने के बाद हम को समझता है कि कौन सा ratio, कौन सा graph बनाना चाहिए, फिर हम लोग data collect करते, comparisons करते, और फिर difference निकला तो क्या करते, investigation, मतलब सर, हमने ratio निकाला, production per employee, production per employee, और industry से compare किया, अगर industry से match हो रहा है, मतल हमारा production realistic है, correct, now, test of details, इसमें समझाते है, test of details होच समझ के, मतलब थोड़ा सा analytical का घ्यान बाट दिया, थोड़ा सा किसका घ्यान बाट रहा है, test of detail, और वो example बद प्यार है आपर, अच्छा, interesting, test of detail में हो लोग बोलते है, थोड़ा careful रह के चलो, दिमाग open रखके चलो, assertion पे change होता है, तुमको test of detail क्या लगाना है, suppose आपको existence check करना है, क्या check करना है, existence, inventory का, तो बोले list to actuals दिखना, कि list में इता दिख रहा है, तो actuals में है, अच्छल बता, तो क्या check होगा, existence, तुमको यह check करना है, list complete है क्या, तो actuals से इसलेक करो, go down में यह item है, बता list में का है, तो complet check होगा, direction of checking depends on, assertion, अरे समझा क्या बोला है, अगर existence check करना है, तो list में से select करो, randomly, और client को बोले, चल बता, go down में कहा रखा है, तो म क्या check कर रहे, existence, क्या check करें साब, existence, और अगर हम लोग, stock से, देखें कि, stock में से कुछ select कर, बता, list में कहा है, we are checking, completeness, अब सब से खास, 330 में लिखा है, it is mandatory to think, it is mandatory to think, साब ये mandatory है, mandatory है, ये सोचना, कि क्या external confirmation को लगा सकते है क्या, और लगाना ही ये लगा सकते है, तो, इससे depreciation में क्या लगा होगे external confirmation, पिक साथ तुमारे पास रखा, किस से confirm करोगे, not possible, data में possible, bank balance, stock 3rd party के पास है, mandatory है, 330 में सोचना mandatory है, can we apply, external confirmation, if yes, उसको लगा हो, और आखरी बार, substantive process होनी चाहिए, किसके लिए, closing process, check करना पड़ेगा, whether data in books of accounts, it reconciles, agree with financial statements, आप लोग करते होंगे, trial balance से एक एक टिक मारते होगे, यह कहां जा रहा, यह कहां जा रहा, यह कहां जा रहा, यह कहां जा रहा, it is compulsory team में से कुछ लोग को बिठा कर check करवाना पड़ेगा, कि books of accounts का data बराबर, financial statement में जा रहा है कि ने रहा, is it reconciling, दूसरा, किसी ना किसी को बिठाना पड़ेगा, to check all the material journal entries and adjustments which are done at the year end, सबसादा adjustments काम पर the year, end में, depreciation, year end, inventory, year end, provisions, year end, तो बोले आखरी में दो चीजा करना ज़रूरी है, this is substantive procedure, this is substantive procedure, समझे सब, 300 series खतम हुई, ठीक है, six end पर चलिये, May 19 के RTP में, May 19 के RTP में सवाल पूछा गया, ऐसा आप थोड़ी थोड़ी जिम्मेदारिया समझा दो बोले, क्या जिम्मेदारिया होती है, Principal Auditor की, और क्या जिम्मेदारिया होती है, Branch Auditor की, Notes पर आई है, उस answer को फिर मैंने थोड़ा हुलिया बदला उसका, बे तो ऐसे गाथा, देड़ पेच का प्राइग्राफ खतम ही नहीं हो रहे है, थोड़ा answer को digestible बनाया है, तो digestible, सुनो, सवाल ये पूछा है कि क्या जिम्मेदारिया किसकी, अरे किसकी, Principal Auditor की और Branch Auditor की जियान देंगे, अब Institute ने जैसा answer दिया है, वो बता रहो, पहले बोलते हैं, थोड़ा सा ज्यान बाट देते हैं, असपर Companies Act, Companies Act में Section 143, Subsection 8 है, जो डील करता है Branch Auditor से, और उसमें एक सिंपल बात लिखी है, कमपनी चाहे तो Separate Branch Auditor को रख सकती है, अगर Domestic Branch है इंडिया में, तो Branch Auditor कौन बन सकता है, या तो आप HO का जो Principal Auditor है उससे करवालो, या तो Any Person who is Qualified and who is not Disqualified, उससे आप करवालो, या तो कमपनी चाहे बोल रहा है, Branch Auditor के बार है, पहले वो बता रहे, Companies Act दम सिंपल सी बात बात बोल रहा है, Separate Branch Auditor possible है, Domestic Branch है दो लोग कर सकते है, या तो हो Auditor, या तो Any Person is Qualified or not Disqualified, Foreign Branch है तो, वापस हो Auditor से करवा सकते है, या फिर Person who is Qualified to do Audit as per the Foreign Laws, जहां पर Branch है, या बहुत आसान बात है, अब बोले, Companies Act हो गया न, चल बेटा, आज आ 600 के उपर, बोले, जिम्मेदार या क्या होती है दोनों की, या ऐसे 600 में होता है, दोनों के बीच में अच्छी understanding, अच्छा rapport होना चाहिए, क्योंकि कुछ पार्ट ये चेक कर रहे है, कुछ पार्ट वो चेक कर रहे है, और Principal Auditor अपनी report बनाना वाला है, on the base of report given by Branch Auditor, अच्छी understanding, अच्छा rapport, अच्छा communication होना चाहिए, और कैसे इसको भैतर करना, ये कहाँ पर समझा है, ऐसे 600 में, अब क्या लिखा है, वो देखो, Responsibility of Principal Auditor, Principal Auditor ने sufficient, appropriate audit evidence इखटा करना चाहिए, कि Branch Auditor ने बराबर काम किया है, ना, विदे इस दो पर वर्क, बोले कैसे करेगा, mandatory procedure से, नीचे, आसाने, प्रेस फ्लो में पड़ो, quickly, क्या question है, what are the, Responsibilities of Principal Auditor and Branch Auditor, पहले क्या समझाएंगे, Companies Act में क्या लिखा है, Section 1 for the subsection 8, ताइम पास बात लिखे, फिर बोलेंगे, ऐसे 600, दोनों की विश्च में अच्छा rapport, अच्छी understanding, अच्छा communication और 6 समझाता है, अब 6 समझा रहा है, किस की जिम्मेदारी, Principal Auditor की जिम्मेदारी, फिले Principal Auditor तो उसकी जिम्मेदारी, बोले आज सबुत इखटा करने पड़ेंगे की branch पे काम बराबर हुआ की नहीं हुआ, बोले क्या करना पड़ेगा, तो दो procedure है, mandatory and discretionary, mandatory procedure क्या है, ठीक है, Principal Auditor की जिम्मेदारी है की coordination, coordination बना के रखना, बोले, coordination कैसे बनाएंगे, बोले, आसान है, तो अब, coordination बोले, आप अगर पहली बार audit हो रहा है, आप इनकी आपस में मीटिंग कराईए, तो मेरे जब मैं पढ़ा तो सलमान भाई, प्रिंसिपल ऑइटर है, सलमान भाई प्रिंसिपल ऑइटर है, तो भाई और उनका body audit कौन शेरा, तो पहले मीटिंग सब को मीटिंग बुलाओ, और उसमें clear करवाओ, कि भाई साब सब एक में कोई जानना चाहिए, कि सब को पता होना चाहिए, तो सब को पता होना चाहिए, ब्रैंच एक को बनाज और में करने चाहिए, कि सबको आपस में मिलाए और कोडिनेशन इस्टैबलिश करे नुबर वन फिर समझाए उसको पहले कोडिनेशन अरेंज करते हैं फिर समझाए अरे भाई साग पर्टेस का डिता आपके ब्रांच से आता है पुरे पक्राप का डिटा आपकी ब्रांच से आता है अपको समझा ओ सभी ब्रांच जाए उनका डेटा कहां पर यूज होने वाला है, explain them, पहले आपस में क्या करो, coordination, फिर समझाओ उनका काम कैसे यूज करने वाले है, फिर सबको समझाओ, areas which require special consideration, बोले ये company में हमारा past experience है, आपको नहीं पता होगा, इनका wage calculation बहुत ही गलत है, तो उस पर आप ध्यान देना, बोले ठीक है, फिर inter component transactions कैसे check होंगे, तो वो तैय कर लो, पहले quarter में ये दो branches आपस में check कर लो, अगले quarter में ये check कर लो, अगले quarter में ये चेक कर लो, अगले quarter में and so on, inter component transaction की checking कैसे होगी, फिर time table दे दो, इसका मतलब एक जून तक आप सब को दीना है, तब जाको में में report को final कर पाऊंगा, common sense है, initially क्या set करो, coordination, initially और क्या बताओ, how we are going to use of other auditor, correct, उनको समझा दे, जब वो काम करेंगे तो क्या समझाओ, special कंसी कहाँ ध्यान देना है, फिर काम करेंगे तो और क्या, inter component transactions, अभी तो रुख जाओ, inter component transaction, और आखरी में क्या बता दो उसको, time table, कब तक हम लोग report को expect करते ह है, अब और सबसे, जो सबसे important है, उनको advice करो, और उनसे लिख कर लो, कि आपने audit करते वक्स standards and auditing के सबसे काम किया, और आपने accounting standards को follow किया, advice and obtain represented as to compliance of auditing and accounting standards, ये mandatory as per section, initially क्या सर्विश करना, coordination, क्या समझाने का, use of the work, फिर जब वो काम करेंगे तो special ध्यान किस पर देना, चाह चाहिए, intercomponent transaction कैसे check करना, चाहिए, आखरी में time table, क्या लेना mandatory है, representation है, अब, discretionary procedure है, आगया हो, ये जो bold में दिख रहा है, सब summary है, discretionary procedure क्या है, अगर चाहे तो अगर ऐसा लगा, रे बहुती निकम्मा बंदा है, भई, ये उसको कोई भी सवाल पुछो, जवाब नियता, अच्छा, ब्राइन चाहर ने बोला, आखरी का एक महना है, अभी तक इस बंदे ने audit चुरू किया, नहीं है, इसने अभी तक नहीं बता है, टीम में कितने लोग होंगे, कोई communication नहीं है, तो हम लगा सकते है, चाहे तो, उससे discussion करो, हाँ सर, कब जाने वाली है आपकी टीम, कितने लोग जाने वाले है, क्या काम करने वाले है, discussion, discussion से माननी रहा, summary, discussion से अगर माननी रहा है, उससे summary लिखके लो, क्या लिखके लो, summary, क्या काम किया बेटा लिखकर दे, summary, अगर summary भी लिखके इन दे रहा, तेर से ना हो पाएगा, बोले, तेर से ना हो पाएगा, मैं त कुछ चेकलीज भेशता हूँ मैं दो क्या भेशता हूँ चेकलीज वह भर के देवले और अगर जादा ही बड़ी बात है बुले यह तो कुछ काम नहीं कर रहा बहुत बड़ी ब्रांच है तो हमको क्या करना है विजिट फिकली पहले सब जबाब देंगे अब तो फैन भी अगर सारे सबुत आपको सही मिले पहले के तो आपको यह ऊपर की चार पुशियर लगानी की ज़रुरात नहीं है डिपेंड करता है दो चीजों पर सरकम्स्टांसे अगर प्राइड निकले है रिस्क निकली है निगेटिव रिपोर्ट है ब्रांच को लेकर बहुत दूसरा दिसरा नॉलेज अन प्रोफेशनल कॉंपेटंस अफ अफ अधर ओडिटर ओके ठीक है नौ नोर्स पर देखो दो चीज़ पर डिपेंड करेगा डिस्केशनली प्रॉशियर लगाना की नहीं लगाना सरकम्स्टांस ब्रांच में कितनी गड़बड चल रही है और द पॉइंट लिखा है राइट विजिट ला में बहुत सी बार राइट विजिट दिया जाता है और अगर उसको ऐसा लगे कि बहुत जरूरी है तो उसने जाके विजिट करना चाहिए ब्रांच आइटर उसको रोक नहीं सकता है अगे बास समझेघ चाहИ और आकरी में लिखा है ब्रांच आइटर की जिम्मीदारी सबमिठ रिपोट टू प्रिंसिपल आउडिटर समय समय पे सारी बाते बताए अपनी रिपोर्ट आखरी में सबमिठ करे और अगर व्राड मिलता है तो फ्राडça प्राड से 600 किसकी जिम्मेदारी, प्रिंसिपल, ओईटर की जिम्मेदारी, उसमें भी पहले कौन सी प्रोजिएर, mandatory, जरुरत पड़ी तो, discretionary, और उसके बाद किसी जिम्मेदारी, ब्रांच की, right to visitor, and then branch, ओईटर की जिम्मेदारी. अगला question है 103.1. द्याने, 120, बहुती ज्यादा popular रहा है, 610, listen, र्याने, internal auditor और statutory auditor के काम में बहुत सारी similarities होती है, दोनों के skill sets भी बहुत common होते हैं, internal auditor भी internal controls को study करता है और statutory auditor भी करता है, वो करता है ताकि उस पर report दे सके, हम करते हैं ताकि हमारी strategy तै कर सके आगे की, so there is a lot of similarity, तो ऐसे 610 बोलता है, you can take help of the internal auditor, और आप दो तरीके से help ले सकते हो, number one, जो, if you take help of the work which is already done by the internal auditor, जो काम internal auditor कर चुका है, if you are taking help of the work which is done by internal auditor, जो internal auditor कर चुका है, management instructions के हिसाब से, उसको बलते है, using work of internal auditor, और अगर आप internal auditor को appoint करते हो, कि तू मेरे हिसाब से अगले 15 दिन काम करेगा, मेरे हिसाब से तू अगले 15 दिन काम करेगा, you will work as per what I say, correct, तो उसको बलते है, taking direct assistance, तू जो काम कर चुका है, as per management instruction, अगर मैं उसकी help ले रहा, उसको बलते, using the work, और तिरको अलग से appoint करूंगा, तो उसको बलेंगे taking direct assistance, अब हम blind reliance नहीं कर सकते, इस ते तीन steps दिये, step number one, पहले सोचना पड़ता है, evaluate करना पड़ता है, क्या internal audit function, मतलब ही, क्या internal audit, ठीक है, internal auditor भरोसे मंद है क्या, अगर है भरोसे मंद, तो दूसरा, मैं कौन से areas में, मैं उसकी मदद ले सकता हूँ, कौन से areas में मदद ले, नहीं सकता हूँ, कौन से area में मैंने उसकी help को लेना चाहिए, correct, दूसरी बात, और तीसरी बात, third thing, ठीक है, तीसरी बात, how to use the work, तीन step दिये सा, step number one, हमने internal auditor पे भरोसा करना, कौन से area में करना चाहिए, कौन से area में नहीं करना चाहिए, area select करो, और तीसरा, how to use it, direct assistance में भी तीन step होते है, इंटर लॉइंटर परोसा करना, क्या, कौन से area में assistance लेना, चाहिए, अगर आपको ये question आया कभी, बहुत repetition है, भयंकर, exam exam में बहुत बार पुछा है, ठीक है, अगर ऐसा question है, how to, और, ऐसे revise हो चुका है, तो उसका answer भी revise हो चुका है, तो ये revised answer आपको लिखना है, अगर आपको सवाल आता है, internal auditor पे भरोसा करना चाहिए क्या, अगर ये सवाल आता है, कि क्या internal auditor पे हमने भरोसा करना चाहिए, whether it should be done, ज्यान देंगे, तो क्या हमने भरोसा करना चाहिए, तो सुनिए, तीन चीज़े देखनी है, बहुत आसान सी, तीनों चीज़े mandatory है, तीनों में से एक भी नहीं रही, तो आपने उस पे भरोसा करना नहीं चाहिए, पहला उसका technical competence, उसने क्या qualification अप्टेन किया है, qualification क्या है, उसकी training क्या लिया है, कितना experience है, क्या market reputation है, technical competence समझना है सब, क्या समझना है, technical competence, दूसरा, ठीक है, उसकी objectivity, is he unbiased, ना जुकना चाहिए, ना बिकना चाहिए, जुकेंगा कब नहीं, जब organization में उसका status अच्छा हो, सीधा directors को reporting होती हो, और directors ने उसको बोला है, no restrictions on your scope, जो check करना है, जैसे check करना है, तो कुद थाय करेगा, जुकेंगा नहीं बन्दा, organization status, directors के जस्ट नीचे है, किसी की भी गलती बता सकता है, किसी तरह कोई restriction नहीं है, कोई रोपटोक नहीं है उसको, यह जुकेंगा नहीं बन्दा, बिकेंगा भी नहीं, कोई financial dependence नहीं है, कोई conflict of interest नहीं है, कोई financial dependence नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि मैं department head भी और मैं internal auditor भी हूँ, इस नोट लाइट भी हूँ, जुकेंगा भी नहीं, objectivity चेक करनी है, independence नहीं, क्या, objectivity, internal auditor is not independent, उसकी independence बहुत लो होता है, very low independence, ठीक है, और तीसरा, उसका systematic and disciplined approach है, क्या मैं अची है, systematic and disciplined approach, वोले एक वाल्यू में 2000 पेच का, principles of internal audit, हर टीम मेंबर की training होती है, अगला 2000 पेच का वाल्यू में, checklists, अगला 2000 है, various issues और उसकी reporting, systematic and disciplined approach है, तब वो stand में कैसा लिखा है, internal auditor को evaluate करना है, तो ये तीन चीज़ो को देखना चाहिए, पहले technical competence, फिर उसकी objectivity और उसका systematic and disciplined approach, फिर लिखते है, पास, and he should ensure that, if there is no appropriate competence, don't take his help, he is not objective, don't take his help, उसी बात को repeat मारते है, और if he is not having systematic and disciplined approach, don't take his help, इसलिए step number one, इतना जबर्दस्ती बड़ा बन जाता है, बस समझी के साथ, ठीके वो point, team point है, और फिर और शुरी सी बात लिखिये, आपस में अच्छा communication हो सकता है, ना, step number, अब, how to use the work, अगर आपको question है, तो दोनों बाते लिख देना, how to use भी लिख देना, कौन से एरिया में यूज करना, वो बात अभी यहां नहीं discuss किये, answer में ठीक है, ना, listen, बहुत आसान है, phone करना, interloiater को, और discuss, planned use and coordinate activities, discuss करो और coordinate करो, हम statutory auditors है, और हमने जानकरी ली कि, आप लोग कैसे काम करते, क्या काम करते, तो हमने ऐसा सोचा है, कि, we will take, we will use your work, in the area of salary, salary में हम आपका काम यूज करेंगे, तो एक काम करते हैं, आप में तक का समय लीजे, पुरा साल लीजे, बारा मैंने, एप्रिल और में दो मैंने और लीजे, आप 30 में तक, आप आपका salary area का काम खतम कर दीजे, फर्स जून को, आप reports और अपनी files लेके आईएगा, हम उसको एक बार refer, हम उसको refer करेंगे, उसको use करेंगे, ठीक है, ऐसा हम सोच रहे है, क्या आप radio इसके लिए, ठीक है चलेगा, internet will be radio उसकी fees बढ़ जाएगी, बहुले done, महनत करी रहा हूँ, report बनाई रहा हूँ, तो एक को भी बता दूँगा, तो पहले discuss करो और coordinate करो, common sense है नहीं यार, फर्स discuss and coordinate, फिर वह report लेके, और देखो बहुत simple सा flow है, फिर आएगा और report लेके, read the report, एक जुन को report पढ़ो, report में, किसी भी report में, nature timing extent बता होता है, हमने क्या चेक किया, कब चेक किया, कितना चेक किया, nature timing extent उसकी findings होती है, तो लिखा है salary में, कुछ employees को जादा payment हुआ है, joining mid month ही, पूरे मेहने की salary दे दी, कुछ employees को retirement के बाद भी salary दे रहे, तो बोले कुछ गलतिया हमको मिली है, कुछ dummy विलेक workers भी हमको मिले है, report read करो उसकी findings देखो, now ask for body of the work, body of the work मतलब files, files बताइए, अब मैं files, report आपकी पढ़ ली, मैंने समझा, आपने का काम किया, कैसे काम किया, आपको क्या results मिले, अब मैं आपकी files भी देखना चाहते हूँ, files पढ़के देखूँगा, I want to understand how the work was planned, किसने planning की, कैसे planning किया, planning करने के बाद में, किसने उसको execute किया, किसने उसको supervise किया, किसने उसको review किया, यह मैं देखना चाहता हूँ, bracket में सब ऐसे एक्जामपल दिये, जो मैं बता देखा रहा हूँ, फिर, बहुत अच्छा, आपने अच्छा काम किया है, खुद ने कितनी मेनद करने, जो डिपेंड करता है, it depends on factors जो हमने उपर discuss किये थे, competence क्या है, अब्जेक्टिविटी क्या है, उसका approach कैसा है, उस पर depend करते हैं, उपर के factors, एरिया में judgment कितना लगता है, एरिया में judgment और risk कितनी है, मैं कितनी मेनद करूँगा, कितना in-depth check करूँगा, depend कि बंदा कैसा है, एरिया कैसा है, risk कैसी है, अब एक बात और लिखी है, कुछ भी हो जाए, माना उसके उपर भरोसा कर रहे हैं, उसका काम यूज कर रहे हो, थोड़ा काम दे तुन्हे परफॉर्म करना चाहिए, शुड ऑल्वेज इंक्लूड री परफॉर्मन्स आफ सम वर्क, थोड़ा काम खुद करके देखो आपस, सम वर्क, थोड़ा सा, ऐसा नहीं कि सामना बेवकुप बना रहे पूरा, फिर आखरी में जब ये सब चेक और लो, तो आपका, आपने जो सोचा था कि इंट्रल लाटर इतना अच्छा होगा, सही में है, क्या हो, आप कॉंक्लूड कर लो, यह शूड कॉंक्लूड, केस दिस्कूशन और कॉंक्लूजन है, देन देंगे सब, बहुत आसान है, स्टेप नमबर वन है, कि पहले तीन चे देखनी है, क्या देखनी है, काँन सी, टेकनिकल, कॉंपिटेंस, कॉंपिटेंस के बाद, अब जेक्टिविटे, उसके असिस्टिमें, डिस्टिमें, अप्रोच, अब उसका काम यूज करना तो कैसे, डिसका सायन, पॉर्डिनेट, रीड, रिपोर्ट, देन बोड़ी आप दी, वर्क, उस पे परफॉर्म को, पर तुम्हारी प्रोसेड डिपेंड करती, कम करना की ज्यादा, और आखरी में कन्कुलूजन, जैसा तुमने सोचा था, वैसा सही में है क्या, बात समझी के सब, ना, यह जो कॉस्टिने ड्रॉप कर सकते हो तुम, लिखा लेकिन, लिखा लेकिन वहाँ पर जो डीटेल दी है, आज कल वो डीटेल एक्सपेक्ट नहीं कर रहे है, ना, कॉनसे अरियास में, चॉनसे अरियास में, चॉनसे अरियास में, ना, लिखान का वो, कॉनसे अरियास अपचेशा, लिखान, लुए रॉटर शेशव, लिखान हम धून, कैसे अरियग्ड करना, कैसे युज करना देखा, अब ये सवाल पूछा है, जब हम डायरेक्ट असिस्टन्स लेते हैं, तो कौनसे एरिया में हमने असिस्टन्स लेना नहीं चाहिए, बहुत आसन, द्यान नहीं है, हमने कहां पे असिस्टन्स नहीं लेना चाहिए, ठीक है, जहां पे high risk of material misstatement हो, जिस एरिया में high risk of material misstatement हो, वहां पे ज़्यादा से ज़्यादा काम statutory auditor ने खुदने करने के बारे में सोचना चाहिए, internal auditor के भरों से बैठना नहीं चाहिए. अचा मज़े की बात यह है, यह step common है, same है, whether you take direct assistance or whether you use the work of internal auditor, high risk of material misstatement जहां पे वहां पे आपने internal auditor के भरों से नहीं बैठना चाहिए, वहां पे आपने खुद मेहनत करनी चाहिए. significant judgments in audit, audit में जहां जहां significant judgments लेने पड़ते हैं, initially सोचना पड़ता है, maturity कितनी होगी, खुद तय करो भाई, risk assessment, खुद करो, जो important judgment यह सारे तुमने खुदने लगाने चाहिए, quickly बहुत आसान है, कौनसे area हमने खुदने करने चाहिए, assistance जहां पे higher risk of material, misstatement है, जहां पे significant judgment लग जाता हो, फिर areas where interval involved, जहां पे conflict of interest है, जहां पे conflict of interest है, उसने खुद नहीं मेहनत किये, उसने खुद नहीं काम किया है, उसने खुद नहीं काम किया है, उसने खुद नहीं अकाउंटिंग, मतलब उसने खुद ने consultancy दिये, उसी से check करवाना नहीं चाहिए, ठीक है, are you getting this point? इसने लेना कि नहीं लेना, ओ भाई, यह तो काम तुमको खुद को करना पड़ेगा, यह काम थोड़ी उसको सकते हो, देखो आसान है, पॉंसा काम उसके भरो से नहीं चुना चाहिए, जहां पे, high risk of material, misstatement हो, जहां पे significant judgment लगता हो, जहां पे वो involved हो, और ऐसे 600, 10 की बाते वो तुम खुद तय करो, अब फिर यह समझा है, significant judgment generally कहां लगता है, और वहाँ पे shortcut दिया है, grades, grades देने में बहुत judgment लगता है, तो G stand for going concern, going concern के बारे में चीज़े खुद देखनी चाहिए, internal auditor को यह काम outsource करना नहीं चाहिए, then risk of material, किस area में risk of material misstatement है, यह खुद तय करो, outsource मत करो, A stand for accounting estimates, यह भी खुद चेक करना चाहिए, D for disclosures, यह भी खुद चेक करने चाहिए, then, accounting estimates, then S stand for sufficiency of tests performed, बरावर, audit report को भी A को highlight करो, यह खुद चेक करना चाहिए, R stand for risk assessment, यह खुद चेक करना चाहिए, A stand for audit report को जो मामले असर करें, वो खुद चेक करना चाहिए, D stand for disclosure, E for estimates, S for sufficiency, कब test को खतम करना, sufficiency of the test performed, इसमें और एक चीज़ कुशन आया था, external confirmation procedure क्या मैं direct assistance के लिए दे सकता हो क्या, direct assistance तू perform कर दे मेरे भी हात में, no, ऐसे 505 में लिखा है कि हमारा पूरा control होना चाहिए, हमारा पूरा control होना चाहिए, किसकी उपर, external confirmation procedure पर, और बहुत important भी है वो, यह दो reason के और जैसे, हम external confirmation का काम direct, external confirmation के काम में direct assistance ले नहीं सकते, बात समझे सब, okay, we are through with, ठीक है, बस खतम कर रहे, आई यह पर 105.0, बस थोड़ी सी बाते देने, 105.0 और उसके नीचे, 10, अरे वो तो अती अती important है 105.10, 18 mock test, 19 mock test, 19 RTP, ध्यान देंगे, expert के साथ हमको agreement बनाना पडता है, क्या बाना पडता है, agreement, ठीक है, एक client था, हमको helicopter ride पे बोले चलोगे क्या, क्यों नहीं चलो, helicopter ride पे लेके चले गए, और, ठीक है, Arabian sea में helicopter जा रहा है, वहापे बीच में थोड़ा stable, दर्वाजा खुल दिया, पागल हो गया भई, दर्वाजा क्यों खुल रहा है, बंद कर, नहीं नीचे देखो बोले, मैं क्यों देखो बोले तू देख, कूज जा तू तो, ऐसी हरकते कर रहा है, नीचे देखो बोले आप वहापे आपको एक dark patch नज़र आ रहा है, तो दिखा ना बंद करो, चलो, क्या दा, फिजिकल वेरिफिकेशन, वहले किसका, ऑईल वेल है बोले हमारी वहापे, बोले पागल बना रहा है कि यह हमारे बसकी बात नहीं है, बोले यह expert हमको लाना पड़ेगा, ध्यान देंगे, तो हमारे client में basically, client में there is a oil well, अब oil well है, यह हमको नहीं समझ नहाला expert, अब ध्यान दो, हम expert रख भी रहे, अब expert हम रखना चाहते है कि जो मुझे मदद करे, यह पता लगा के दे, कि कितना oil है, उसकी क्या quality है, क्या उसका valuation है, अग्रीमेंट में कौन सी बाते लिखी होगी, सुनो, this image will help you immensely, अग्रीमेंट बनाएंगे तो कौन सी बात है, तो वहाँ पर लिखा होना चाहिए, nature of work, nature of work, उसको समझाया जागा, बहुले चार चीज़े, यह तो को example है बाकी से भी याद रखने के लिए, बहुले चार चीज़े करनी पड़ेगी, पहले, company उने खुशने, company उने खुशन अगुशने बोले drilling की है, क्या क्या साब, drilling drilling की है तो drilling से data मिलता है यह data को तुमको analyze करना है, ठीक है, आसान है, फिर और satellite images है, वो images को study करके देखना है, कि toilet ठीक है, 10 samples तुमको खु़द को इठाने है, ठीक है, boards provide कर देना, permission देना, ठीक है, done, और 5000 feet की drilling तुमको खुद को करनी है, nature of the work लिखा होना चाहिए, agreement should clearly explain nature of the work to be performed, done, then scope coverage, सिर्फ ORISA में जो oil field है, उसको आपको cover करना है, done, और existing climate, climate change range का ध्यान नहीं दना है, सिर्फ scope क्या आपका, क्या cover करोगे, सिर्फ ORISA की oil well with existing climate, done, objective, आप width of the oil well, depth of the oil well, quality of the oil, और valuation of the oil बताओगे, ठीक क्या objective fix, role of the expert, equipment लाना, team ले के आना, time limits follow करना, role of the auditor, तेरे को data में दिलवाऊंगा, जो उनने drilling की data में दिलवाऊंगा, satellite images में दिलवाऊंगा, permissions में दिलवाऊंगा, clients से, वो मेरी जिम्मेदारी है, ठीक है, जो permissions, vote, vote ये, वो सब में दिलवाऊंगा तिरको, okay done, communication, 15 दिन में communication, 15 दिन में communication, 3 मेने में midterm report, 6 मेने में final report, confidentiality breach की तो 25 लाग का जुर्माना लगेंगा, ये example है, लेकिन इस से आपके दिमाग में fit बैठेगा की agreement में कौन सी बाते लिखी होनी चाहिए, इमेज पर दिहाना चाहिए, लेफ में कहाता पहला, nature of the work, nature of the work क्या perform करना, उसके उपर, scope of the work, फिर उसके बाद, objective to be achieved, then role of the expert, role of the auditor, फिर communication, फिर confidentiality, see, this is how memory works, अगर आप उसको एक example और एक युनिक situation देदो, you tend to remember things, आप एक उनिक situation देदो उसको, और ये points अगर ऐसे line से लिखे होते 7 points, तो फिर दिमाग तोड़ो उसको, इसको रटू कैसे, लेकिन अगर आपके दिमाग में image है और एक उनिक example है, तो you will automatically remember it, now, ये question मेरे को बर्सों से लगता था, हर attempt में मैं गलाप फाड़ फाड़ के, अब आएगा, अब आएगा, institute ने लेकिन उसके पहले दूसरा ही पूछ लिया ला, number 16 में, ठीक है, need for detailed agreement, institute ने पहले logically क्या पूछना चाहे था, agreement में क्या लिखते है, और फिर पूछना चाहे था, when you should have detailed agreement, वा बेटा, उन्होंने पहले पूछ लिया, ने, need for detailed agreement, need for agreement, detailed agreement कब चाहिए, कब आपको detailed agreement चाहिए, तो आपे निमोनिक है, nuclear deal is complex, cb आता उसमें, detailed agreement कब चाहिए, nuclear deal, n stand for not previously used, भाई साहब ये expert से पहली बार हम काम कर रहे है, पहली बार काम कर रहे है, पहले कभी हमने expert का काम यूज नहीं किया, क्या होना चाहिए, detailed agreement होना चाहिए, deal, this stand for different from those normally expected, भाई इस assignment जो काम करना है न उसको, this is different from what is normally done, normally लोग oil valuation करवाते, satellite images, लेकिन यहापे तो उसको अमने और भी बाते बोली है, और तीन चीज़े बोली है, कुछ अलग काम है, confusion हो सकता है, इस ते अच्छे से detailed agreement बनना चाहिए, carefully, then E stand for extent of auditors work, कितने हम dependent है, भाई साब बहुए जादा dependent है, 8000 क्रोड का valuation है, balance sheet 10,000 क्रोड की है, भयंकर maternity, भयंकर dependent है, ministry को report भी देनी है, बहुत जादा dependent है उसकी उपर, तो उसका agreement उतना detailed बनना चीए, A stand for access to sensitive information, sensitive information, अरे sensitive information मिलने वाली है, leak हो गई ना तो बहुत loss होगा इसको, detailed agreement मना, leak उसके बारे में, L stand for legal, multi-jurisational legal and regulatory requirement है, वो oil well international waters में, वो फिर oil लाना है, तो दुसरे waters लगते है, दुसरे देश, हमारा देश अलग, जिसको पहुचाना है वो अलग, बहुत complicated गाह में बोले हैं, multi-jurisational, बहुत सारे laws involved है, तो यहाँ पे detail agreement होना चाहिए, सब के compliance के लिए, and C complex, highly complex, बहुत ज्यादा complexity है बोले, वो इतना असान नहीं है, width, depth, quality, valuation निकालना, detail agreement बना, N stand for not previously used, D stand for different work, E stand for extend, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत सा कर रहा है, A stand for access to sensitive information, L stand for legal, multi-jurisational, legal requirement, C for complexity, बहुत सम्झी सर्फ, last question, 106.10, page number 128, इतना लंबा चोड़ा केस बनाते, कसम से, time pass, की भी हद है, अच्छा, वो भी institute जो पेपर चापता है, वो ऐसे, इधर से मार्जीन, वार्जीन, पॉर्ण, वार्ण, वार्ण, माइंड गेम खेल रहा है, आपके साथ, इस बार तो बहुत अच्छा है, integrated mcqs है, केस एक रहेगी, mcq 5 होंगे, yes, it should be easy, लेकिन उस पर भी कुछ बच्चे है, भाई, रोता कुछ लोग बंदी नहीं करते, चो और कैसे होंगा, integrated, कैसे होंगा, it is mcq, उल्टा वर्कलोड, कम हो जाएंगा, integrate mcq में कैसे होंगा, एक ही बार केस पढ़ना है, और मैं आपको बारता हो, केस अभी mcq निकला तो भी, mcq में सबसे important है, आखरी दो-तिन लाइन पढ़ना, और options को study करना, option को study करना ज्यादा important है, as compared to analyzing the question, कौन से दो option सेम बात बोलना चाहते है, किस में कौन सी extra बात लिखी हुई है, मतलब पहले तो भी overview, हाँ फलाना फलाना फलाना, question क्या है, options क्या है, फिर बात में आगे, अपस case पढ़ूँगा कि important information कौन सी है, बात समझ रहे क्या, अगर तो आप उल्टा करते हो ऐसा, तो यह ले मैं लाइन लाइन पढ़ करके mcq पढ़ता हूँ, बेकार, सत्यानास, एक-एक mcq में वेस्ट करोंगे 5-5 मिनिट, वो बेकार की बात है, कंपनी कब established हुई, उसकी history क्या थी, उसका turnover क्या था, उसका founder कौन था, सब बेकार, उस पर ध्यार ही नहीं देना था, बात समझ रहे क्या सब, when you need to be smart, when you solve mcqs, मुद्दे की बात है, आखरी तीन-चार लाइन, और फिर हाँ जाके पढ़ेंगे ने डीटेल, इसकी जरुरत है, अच्छा यहाँ पर सवाल यह है, हमने expert की report लिए उसको पढ़ा, उसके हमको हमारे audit file में लगाया, क्या उसको refer करेंगे क्या audit report में, लिखेंगे क्या audit report और expert की report हम लोगों ने use कर क्या हमारा opinion बनाया, क्या हम लोग करेंगे, answer is, अगर unmodified report है, ठीक है, उसकी पहले एक बात लिखेंगे पहले, before we go reporting, ऐसे 620 में समझाया है, कि कभी भी अगर आपको auditory का काम चेक करके ऐसा लगा, यार मजा नहीं, I am not getting sufficient appropriate evidence, I am not getting adequate, I am not getting adequate evidence, तो आपने expert को बुलाना चाहिए, उसको उसके साथ वापस discussion, वापस agreement बनाना चाहिए, you should ask him to do work again as per the revised instruction, as per the revised agreement, to go back and do work again, ऐसा बुलना चाहिए, and you yourself should perform alternative procedures, आप खुद भी checking शुरू करो, आप खुद भी checking शुरू करो, आपके पास कुछ तो सबूत मिल जाएंगे, पिछले साल की files है, दूसरे auditors है, ठीक है, कही ना कही से और सबूत आपको मिलेंगे, चेक करना शुरू करो, अगर आपका सक्सेस्फुल नहीं होया, ना वो काम बराबर कर रहा है वापस, ना आपको सबूत मिल रहा है, then you are supposed to modify, यह supposed to modify, आपको modify करना पड़ेगा आपका opinion, बात समझ रहे के साब? आपको वह काम बराबर नहीं कर रहा आपको भी आल्टरनेटीव प्रसेस अबूत नहीं मिल रहे तो आपको कॉलिफाय डिस्क्लेमर करना पड़ेंगा मौडिफाय करना पड़ेंगा अब बता रहे अगर क्लीन रिपोर्ट देते किसी को अच्छा बोलते न तो करोंगे तो बोले आपको अगर आप अन्मोडिफाय बोलते रहे हो तो जनरली आपको कोई रफेरेंस देने की कोई जरुरत में नत्पिंग इंग इस गुरूद अन्लेस रिकाइब बाइलो लेकिन अगर आप मॉडिफाय कर रहे हो आप बोल रहे हो चीजे गलत है देन यह to have a basis of opinion paragraph, क्या लगता आपको, basis of opinion paragraph, वहापे आपको reason देना पड़ता, quantify करना पड़ता, amount बताना पड़ता, वहाँ पे आप reference दे सकते हो, that you have relied, that you have relied, आपने rely किया है, ठीक है, you have relied on work done by the expert, लेकिन सब में, सब भी भी अगर आपने reference दिया है, expert के report का reference आपने दिया है, it will, it is not going to reduce your responsibility in any manner, audit का एक standard principle है, you can delegate, you can delegate work, but you cannot delegate responsibility, काम assistant से कराओ, किसे भी कराओ, लेकिन जिम्मे वारी हमेशा तुमारी होगी, मैं notes किसे भी edit कराओ, किसे भी print कराओ, किसे भी transport कराओ, responsibility will be mine, you can delegate work, you cannot delegate responsibility, कही पर भी, ना branch audit, रहा, दो exceptions है, दो exception है, branch audit and joint audit, branch audit में गलती हुई तो, branch auditory गलती है, joint audit में गलती हुई तो, joint auditory गलती है, तुम होनार, बुद्धिबान, शक्तिमान, तुम खुद अपने आप में चार्ड अकाउंटेंट हो, और management ने तुमको अप्वाइंट किया है, मैं कहां बीच में है, तुम्हारा तुम्हारी जिम्बर दे तुम उठाओगे, तो ध्यान रखना है, exception है उनली दो होते है, कौ कौर्शन में एक एरर भी है, यह 50 क्रोड, मतलब अपने बुक में एरर नहीं, जो उन्होंने एक पी-म में कौर्शन चापा है, उसमें गल्पी है, 50 क्रोड क्रोश में, नहीं, एक ही जगह, यह फड़ा फट हेडिंस लिख दो, लिखते जाओ, सुनते भी जाओ कि क्या, क्या क्या कॉश्चन है, सवाल ऐसा है, कि इंकम टैक्स एक्सपर्ट को रखा है, उसने बोला पांच क्रोड कुजन फोर टैक्स होना ची, लेकिन जब आक्च्वल असेस्मेंट दुआ, तो उसमें निकला 50 क्रोड, बहुत बड़ा डिफरेंस निकला, तो उसमें उन्हें समझा है, एकदम ये बहुत पुराने जमाने का कुश्चन है, ऐसे से कोई लियांजना नहीं संबंदितने अतलब, ऐसे का रिफरेंस है, सिर्फ, बाकी बाते तो बहुत पुरानी है, और इट में ऐसा होता है, बहुत सारे फील, जिसका हमारे पास नॉलेज नहीं होता, इसलिए हम लोग किसकी यूज़ करते हैं, एक्सपर्ट यूज़ करते हैं, और कैसे यूज़ करना उसका कामकाली का, ऐसे 620 में, और इस रिस्पॉंसबिलिटी अफ और केरफुली उसका काम एक्जामीन करके फिर उस पे भरोसा करना, यह जिम्मेदारी थी किसकी, आउडिटर, इतना बड़ा डिफरेंस आ रहा है, इस शो उसकी आउडिटर केरलेस है, पांच करोड का आगे पिछे साड़े पांच समझ म expert का, मतलब 620 बराबर लगाया नि, conclusion, he is responsible, कराट लापर भाई है, the auditor should have rejected the opinion and insisted upon making proper provision, auditor की गल्तिया स्क्यानि, समझागे साब?